आज की सभा में उपस्तित औरंगाबाद मेगर के समाननी नागरिफबंदो, आज की सभा के प्रमुपतिती शुनी पद्माकर जी, मैं आप सभी का बहुत आभरी हूँ कि आप यहाँ उपस्तित हैं और मुझे आपसे समबाद करने का बात करने का थोड़ा समय में रहा है, आपने पहले कभी सुनी ना हो, पढ़ी भी ना हो, पिछले कई वर्षों से मैं भारत देश की कुछ समस्याओं पर अभिहास कर रहा हूं, उन में से ये एक समस्या है जो गोहत्या की है, गोहत्या की समस्या इतनी बड़ी है हमारे भारत देश में, कि हर साल दो कोटी पचास लाख गाय का कतल इस देश में बता है, और दो कोटी पचास लाख गाय और गोगंश का कतल करने के लिए, तीन हजार शेसो कतल खाने इस देश में चलते हैं, भारत सरकार के रेजिस्ट्रेशन से चलने वाले ये कतल खाने तीन हजार छेसो के आसपास हैं बिना रेजिस्ट्रेशन चलने वाले जो कतल खाने हैं उनकी कोई माहिती सरकार के पास नहीं है एक बार मैंने भारत सरकार के कृष्वी मंत्राले को जिसके अधीन में पशू मंत्राले भी आता है पशू धन विवाग आता है उनको एक खत लिखा था पत्र लिखा था और उनको ये पूछा था कि जो रजिस्टर्ड कतल खाने हैं जिनका सरकार में अनुमती पत्र दिया है उनकी संख्या 3,600 है अन्रजिस्टर्ड कितने हैं तो उनका हमने आज तक गींती नहीं किया है लेकिन हमारा अनुमान है कि 36,000 कतल खाने अन्रजिस्टर्ड है 36,000 कतल खानों में प्रतिवर्ष दो कोटी 50 लाग गाए और गोवंच का कतल हो रहा है इस कतल में से 72 लाग मीटर टन मास उत्वन होता है और ये मास भारत देश से बाहर दूसरे देशों में निरियात किया जाता है सबसे जादा भारत के गाए और गोवंच का मास अमेरिका भेजा जाता है दूसरे घंबर पर यूरोप के देशों में भेजा जाता है और थोड़ा कुछ बज जाता है तो अरब देशों में चला जाता है भारत की गाय कामास अमरी की लोग सबसे जादा खाते यूरोप के लोग भारत की गाय कामास खाना पसंद करते उसके बारे में थोड़ा मैंने अप्यास किया कि ये अमरी की लोग अपने देश की गाय कामास क्यों नहीं खाते भारत की गाय कामास क्यों खाते यूरोब में भी गाय होती है वो अपनी गाय का मास्क तो ने खाते हैं तो पता ये चला कि यूरोब और अमेरिका की जो गाय है उसको कई गंभीर बीमारिया है और उनमे से एक बीमारी का नाम है मेट काउ डिसीज इस बीमारी में क्या होता है कि गाय का सिर्व का जो सींग होता है और उसमें गाव भो जाते हैं पस पढ़ जाता है और गाय के जो पैर होते हैं उसमें भी गाव हो जाता है पस पढ़ जाता है तो सामनी रूप से अमेरिका और यूरोब की गायों को ये बीमारी रहती है और इस बीमारी का मास मने इस बीमारी से प्रभावित गाय का मास कोई खाए तो कोई व्यक्ति को इससे भी ज़्यादा गंभीर बीमारी होने की शक्तिता है इसलिए यूरोप और अमेरिका के लोग आज पल अपने देश की गाय का मास कम खाते है भारत की गाये के मास्की उन्हें ज़्यादा डिमांड है कारण क्या है भारत की गायों को ये बीमारी नहीं होती है मैंने इस विश्वर थोड़ा और अभ्यास किया कि भारत की गाये में ऐसी क्या विश्वरिशता है जिसको ये बीमारी नहीं और अंग्रेजी गाये में क्या तकलीफ है यूरोपियन अमेरिकन गाये में क्या है जो ये बिमारी जादा है तो पता चला कि यूरोपियन और अमेरिकन गाये को भी मासाहरी भोजन कराया जाता और गाये मूलत है शाकाहरी प्राणी है तो शाकाहरी प्राणी को अगर मासाहरी भोजन कराओ तो कुछ न कुछ तो उसके साइड एफेक्ट्स आएंगे वो यही है आपके मन में प्रशना आएगा कि ये यूरोप और अमेरिका वासी क्यों गाए को मासाहरी भोजन कराते ये मैंने उनके हाँ प्रशना एक बार पूछा यूरोप में गाए पालन करने वाले जो संस्थाएं हैं उनको जब मैंने इमेल किये और उनसे पूछा कि आप इनको मास क्यों खिलाते हो गाए को तो कहते हैं मास बढ़ाने के लिए मास खिलाते गाय के शरीर में मास्क की मात्रा और ज़्यादा बढ़े इसके लिए मास्क खिलाते हैं और मुझे पहली बार पता चला मेरे जीवन में कि यूरोप की सभी गाय मास्क के लिए ही पाले जाती है दूद उनके लिए सेकंडरी प्रॉडक्ट है दूद पिने की यूरोप को और अमेरिका में कोई पर्मपरा नहीं है और दूद पिना ज़्यादा पसंद भी नहीं करते हैं लगन मास्क खाना पसंद करते हैं तो गाय को वहाँ मास्क लिए पाला जाता है और इसलिए गाय को पिछले पचास साई में इतना मोटा बना दिया है उन्होंने कि वो अभी भैस से भी जादा बत्तर हो गई यूरोप और अमेरिका की जो जरसी गाय है, होलिस्टियन है, फ्रीजियन है जो उनकी प्रजातियां है, वो सभी बहुती विचित्र किसम की है उनमें गाय का कोई भी गुण नहीं बचाए जितने दुरगुण भैस में होते हैं, वो सब जरसी गाय में दिखाई देते जैसे उधारण के लिए, जरसी गाय को अपने बच्चे से कोई लगाव नहीं होता और जरसी गाय अपने बच्चे को कभी पहचानती भी नहीं कई बार ऐसा होता है कि जरसी गाय का बच्चा किसी दूसरी जरसी गाय के साथ चला जाए तो उसको कोई तकलीफ नहीं है लेकिन भारत की जो देशी गाय है वो अपने बच्चे से इतना लगाव रखती है, इतना प्रेम करती है कि अगर उस बच्चे को किसी ने बुरी आँख से भी देखा तो मार डालने के लिए तयार हो जाती है और भारती गाय की सबसे बड़ी विशुष्टा ये है कि लाखों की भीड में वो अपने बच्चे को पहचान लेती है और लाखों की भीड में उसका बच्चा अपनी आई को पहचान लेता है जरसी गाय कभी भी पैदल नहीं चल पाती है चलाने की कोशश करो तो बैठ जाती है लेकिन भारती गाय की ये विशुष्टा है कि कितने भी उँचे पहाड पर उसको चड़ा दो वो चड़ते चली जाती अगर कभी आपको मौका मिले तो हिमाले की परिक्रमा करिए हिमाले परिवरत पर जितनी होँचाही तक मनुष्ट के जा सकता है उतनी होँचाही तक आपको देश्वी गाय मिलेगी गंगोत्री जाइए, जमनोत्री जाइए, बद्रिनाद जाइए, कियदारनाद जाइए ये चारों तीर्थों को अगर आप यात्रा करें तो हमाले की परिक्रमा लगबग हो जाएगी आपको हर जगे देश्वी गाय मिले भी जो आठ हजार फिट, नौ हजार फिट, दस हजार फिट की उंचाई तक आराम से चली जाती है कोई तकलीफ ने, लेकि जर्सी गाय को दस हुट भी उपर चढ़ाना पड़े तो उसको तकलीफ आ जाती है जर्सी गाय का पूरा का पूरा सुभाव बहस के जैसा है अगर सड़क पर कहीं बहस खड़ी हो, सामने से ट्रक आता हो, पीछे से बस आती हो, कितना भी हॉर्न बजाए, वो हटती नहीं क्योंकि हटने के लिए जो आई-क्यू चाहिए, वो उसमें नहीं है ठीक, ऐसा ही जर्सी गाय में होता है जर्सी गाय सड़क पर खड़ी हो, कितना भी हॉर्न बजाओ, वो भी नहीं हटती सामने रूप से ये जो जर्सी गाय है इसके बारे में यूरोप के लोग ऐसा मानते हैं कि इसको विक्सित किया गया है डूकर के जीन से सुर के जीन से विक्सित किया गया है और इसमें जितनी भी जर्सिगाए है यूरोप और अमेरिका में आपको सुनकर आश्वर होगा कि इनका जो वंश बढ़ाया गया है वो सब आर्टी फीशिल इंसेमिनेशन से बढ़ाया गया है सब का और आप जानते हैं कि artificial insemination में ये गुंजाईश है कि आप चाहें तो गोड़े का जीन्स उसमें डाल दें आप चाहें तो डूकर का डाल दें, सुवर का डाल दें कुछ और जानवरों का भी डाल सकते और artificial insemination से ही उसको गर्वबती बनाया जाता है ये उनके यहां पिछले 50 साल से चलके आता है यूरोप और अमेरिका के जो भोजन विश्टेशन ये है nutritional experts जिनको माना जाता है वो सभी कहते हैं कि अपनी गाये मने यूरोप और अमेरिका की जर्सी गाये का भोजन अगर करें तो 15 से 20 साल में cancer होने के शक्किता diabetes तो सबसे जल्दी होता है arthritis, rheumatid arthritis, osteoarthritis, asthma, bronchial asthma ऐसे 48 लोग होने की सबसे ज़्यादा संभावना है यूरोप और अमेरिका की गाये का मास खाओ तो तो अब वहां पर एक अभ्यान चल रहा है यूरोप और अमेरिका में वो अभ्यान यही है कि उनके देश में जो गाये है उसका मास कम से कम उप्योग करो और भारत जैसे देश में जो सुरक्षित गाये है इसका मास ज़्यादा से ज़्यादा खरीदो तो भारत सरकार के साथ European Commission ने और अमेरिका ने Agreement Sign किया हुआ है उस Agreement के साथ हर साल हमारी सरकार बहत्तर लाख मीटरिक तनमास यहां से गाये और गोगंच का भेजती है और उसके लिए ढ़ाई करोड गाये को हर साल इस देश में कट जाना पुरता है यह जो समस्या है हमारे देश में गोहत्या की यह आजादी के बात पैदा हुई है ऐसा नहीं है यह आजादी के पूर्व की समस्या आजादी जब हमें मिली 15 अगरस तो 1947 को तो महात्मा गांदी जीवित थे और महात्मा गांदी के सामने अंग्रेजों की सरकार ने एक प्रस्ताव लाया था वो प्रस्ताव यह था गांदी जी को पूछा गया था मांदी जी ने उनको एक चिठी बेजी थी और यह कहा था कि बापू आप बार बार कहते हो कि गोहत्या बंद होनी चाहिए गोरक्षा होनी चाहिए और अंग्रेजों की सरकार बड़े पैमाने पर गाय का कतल करती थी तो गांदी जी ने बार बार कहा कि यह गाय का कतल बंद होना चाहिए गोरक्षा होनी चाहिए तो मांट बेडन ने गांदी जी को पत्र लिखा और कहा कि अगर आप बोलो आजादी और गोरक्षा में से क्या चाहिए आपके आजादी चाहिए या गोरक्षा चाहिए दोनों में से कोई एक चुनाओ आप करो तो गार्दीजी ने पत्र का उत्तर दिया कि देखो अगर अंग्रेजों की यही कोई शर्त है कि आजादी और गोरक्षा में से कोई एक चीज चाहिए तो मैं गोरक्षा पसंद करूँगा और गाय की रख्षा हो गई तो आजादी तो फिर आपसे में ले ही लोगा उसके लिए आपकी दया नहीं चाहिए बस आपकी दया गाय पर चाहिए कि आप गाय का कतल बंग कर दो जिस समय ये घटना घटित होई उसी समय गांदी जी के बारे में अंग्रेजों के एक अखवार में एक लंबा आठे छपा गांदी जी ने उसका जवाब दिया और गांदी जी ने कहा कि मैं भारत में चाहता हूं कि एक भी गाय का कतल नहीं होना चाहिए और अंग्रेजों की सरकार ने साभे तीन सो कतल खाने खोले हुえ और हर दिन इन मैं पचास हजार से ज़्यादा गाय कटती है और ये सारी कि सारी गाए का मास अंग्रेजों की पुलिस और अंग्रेजों की सेना खाती है जो बच जाता है उसे इंग्लैंड बेज दिया जाता है मेरे देश में अगर गाई की हत्या होती है तो मैं मानता हूँ कि वो सबसे जगन्य अपराद है जो हो रहा है उस पत्र में गांधी जी में बहुत लंबी-लंबी कई बात लिकी उन्हेंने कहा कि भारत में गाई अर्थव्यवस्था का केंद्र है और संस्कृति का आधार है बिना गाई के भारत की संस्कृति की कल्पना नहीं हो सकती और बिना गाई के भारत की अर्थव्यवस्था नहीं चल सकती भारत की अर्थव्यवस्था कृश्वी प्रधान है और गाई कृश्वी का मूल आधार है इसलिए मैं चाहता हूँ कि गाय की हत्यात अत्काल बंद बनी चाहिए और अगर अंग्रेजों की सरकार मुझे ये आप्शन दे रही है कि आजादी और गोहरक्षा इन दोनों में से कोई चीज आप चुन लो तो मैं गोहरक्षा पसंद करूँगा और एक बार भारत की गाय बची जाए तो आगे तो आजादी हम ले लेंगे बात में गांदी जी ने लखा कि अगर अंग्रेज चली जाए भारत छोड़कर और भारत की सरकार भारत में आ जाए तो सबसे पहला कानून भारत में गूरप्शा का ही बनेगा ये मैं भारत वासियों को वाइदा करता अब गांदी जी का ये पत्र अखवारों में छपा भारत की अखवारों में भी बहुत जोरदार छपा और ये जो पत्र छपा गांदी जी का भारत के अखवारों में खास कर हिंतुस्तान टाइम्स में फ्रंट पेज पर इसको छापा ये सब गटना 1946 के आसपास की है दिसंबर के महीने की तो गांदी जी को बहुत सारे लोगों ने पूछना शुरू किया खास कर अंग्रेज होना है कि आप गाये के लिए इतने क्यों परिशान है तो गांदी जी ने सबसे emotional statement किया शायद उनके जीवक का इस तो जादा emotional statement नहीं था उन्हों रगा अंग्रेज चाहें तो मेरी हत्या कर दें लेकिन गाये को छोड़तें अगर अंग्रेजों को ऐसा लगता है कि गांदी के हत्या करके उनके मन को संतोश होता है तो वो बेशक मेरी हत्या करें लेकिन गाये को छोड़तें क्योंकि ये गाये हमारी संस्कृती का अधार है अर्थ्यवस्ता का अधार गांदी जी ने जब ये कहा कि भारत में आज़ादी आएगी और सरकार बनेगी तो सबसे पहला कानूम गोहत्याबंदी का ही होगा गांदी जी चले गए 30 जनवर लाटालीस को उनकी हत्या हो गई उसके बाद इस देश की संसद में 1952 में ये बात आई कि गोरक्षा का कानून बनना चाहिए गांदी जी के आत्मा को शर्दानजली यही होगी तो गांदी जी के सबसे परम प्रियश्ष्ष्वपंड जवारला नहरूप संसद में खड़े हुए पुर्ण का ठीक है अगर गोरक्षा का कानून बनना चाहिए तो इसमें प्रस्ताव आना चाहिए तो संसद में एक संसद हुआ करते थे उनका नाम था महावीर त्यागी कुवारी समाजी थे और हर बार सोनी पत्से चुनाओ लड़के जीते वो बारत की संसर में सबसे पहला चुनाओ 1952 में हुआ और बहुत भयंकर बोटों से जीत के आये थे वो कॉंग्रेस में शामिल नहीं हुए किसी भी पक्ष में सामिल नहीं हुए तो निर्दल ये चुनाओ लड़ते थे तो महाविक त्यागी ने कहा ठीक है मैं मेरे नाम से प्रस्ताओ लाने की तैयारी करता हूँ उन्होंने प्रस्ताओ लाया उस पर बहस हुई बहस के बाद ये तै किया गया कि वोट किया जा इस पर तो जब वोट करने का दिन आया तो नहरू जी ने एक वयान दिया जो लोग सभा के रिकॉर्ड पर है आप चाहें तो रिकॉर्ड में पढ़ सकते नहरू जी ने कहा कि अगर आज ये प्रस्ताओ पारित हुआ तो मैं शाम को इस्तीफा दे दोगा अगर ये प्रस्ताओ पारित हुआ तो मैं शाम को इस्तीफा दे दोगा मतलब गोरक्षा अगर हो गई इस देश में तो मैं प्रधान मंत्री नहीं रहूँगा परणाम क्या हुआ परणाम ये हुआ कि जो कॉंग्रेसी नेता गोरक्षा के समर्थन में संसत में भाशन करे और गोरक्षा के समर्थन में गोट दालने को तैयार हुए नहरू जी का ये वाक के सुनते ही सब पलट गए क्योंकि उस जवारी में क्या होता था नहरू जी अगर छोड़ दें पत तो फिर क्या होगा सरदार पटेई की तब तब सुर्गवास हो चुपा था 1950 में तो नहरू जी अकेले नेता रह गए थे कॉंग्रेस में कॉंग्रेस यों को ऐसा लगता था नहरू इस इंडिया इंडिया इस नहरू भारत है तो नहरू है नहरू है नहरू है तो भारत है और ये नारे बहुत बार लगाई गए इस देश कई बार ये भी कहा गया इंडिया इस इंडिया इंडिया शायद इनकी सुभाव ऐसी है कॉंग्रेसियों की तो इन्हों नहरू जी ने इस्तिफा दिया तो हम तो फिर गए तो इतना हंगामा किया संसद में कि गोट ही नहीं हुआ और अगले दिन महावीर त्यागी को मलगूर कर दिया और वो प्रस्ताओ वापस लेना पड़ा महावीर त्यागी ने प्रस्ताओ वापस लेते समय भाशन किया और वो बहुत ही जोरदार भाशन वो भी लोक सवा के रिकॉर्ड्स में है, उसमें उनोंने कहा कि मिस्टर नहरू, पंडित नहरू, मैं आपको याद दिलाता हूँ, कि आप महात्मा गांदी के परंपरी अशुष्य हैं। गांदी जी ने वाइदा किया था कि आज़ादी मिलने के बाद पहली सरकार बनेगी तो सबसे पहला कानून गुरफशा का बनेगा अब आप भी उस से हट रहे हैं तो हम कैसे मानें कि आप गांदी जी के शर्षे हैं इस से भी आगे कहा कि नहरू जी मैं आपको आपके पुराने भाशनों की याद दिलाता हूँ जो आपने अलग लग समय पर अलग लग जगे दिये हैं और हर जगे आपने एक ही बात कही है कि मेंचे किसी कतल खाने के सामने से गुजरना पड़े तो घिन आती है और अंदर से आत्मा द्रोह करती है ये कतल खाने तत्काल बंद हो ये आपने कितनी बार कहा है लेकिन जब समय आया कानून बनाने का और गो हद्या रोपने का तो आप पीछे हट रहे नहरू जी ने उनके इन सब बातों का कोई उत्तर नहीं दिया उसके बाद क्या हुआ बात आई गई हो गई के मुक्य मंत्रियों को और उसका पहला पैराग्राफ मैं आपको पढ़के सुनाता हूँ अंग्रीजी मैं लेकिन मैं हिंदी मैं बताता हूँ वो लिख रहे हैं मुक्य मंत्रियों को कि देखिए अगर हमने गाय का कतल बंद करा दिया तो भारत में आने वाली विदेशी मुद्रा बहुत कम हो जाएगी और गाय ही एक ऐसी जीव है जो इस समय हमको सबसे ज़्यादा विदेशी मुद्रा दे रही है और गाय का कतल करके जो मास है वो बहुत महगा हम बेचते हैं और इस गाय के शरीर से निकला हुआ जो चमडा है ये भी बहुत बड़े पहमाने पर हम निर्याद करते हैं और गाय को कतल करके जो चमडा उतारा जाता है वो बहुत ही सॉफ्ट होता है और यूरोप और अमेरिका के नागरिकों को सॉफ्ट जोते और चप्पल पहनने की आदत है तो हम क्यों इसको निर्याद बंद करें मैं आप सभी को अपील करता हूँ कि आप अपने अपने राज्यों में गाय का कतल बढ़ाने के लिए अगर कुछ कर सकें तो जरूर करें ये नहरू जी की चिप्ट्ट है और ये भी रिकॉर्ड में है अब नहरू जी का कौन सा सुरूप सही था और कौन सा गलत ये अभी फैसला करने का समय है मैं मानता हूँ क्या आगया है जब वो गायदी जी के साथ मंच पर खड़े होके भाशन करते हैं तो कहते हैं मैं कतल खाने के सामने से घुजरता हूँ तो आत्मा चीतकार करती है और मैं चाहता हूँ कि सारे कतल खाने बंद हो और जब वो प्रधान मंतरी बंते हैं मुख्य मंत्रियों को चित्थी लिख रहे हैं कि गाय का कतल बंद मत करो क्योंकि इससे विदेशी मुद्रा मिलती है उस फत्र का सबसे अंतिम बाग की बहुत खतरनाक है उसमन एरू जी लिख रहे हैं कि मालो हमने गाय की हत्या बंद करा दी और गोरक्षा होने लगी तो सारी दुनिया हम पर हसेगी कि हम भारत को अठारवी शतावदी में लेते जा रहे हैं अर्थार नहरू जी को ये लगता था कि गाय का कतल होने से देश 21 वी शतावदी की ओर जाएगा और गोरक्षा होने से अठारवी शतावदी में चला जाए ये पत्र पढ़कर में बहुत बिचलित हुआ हमारे एक बहुत अच्छे मित्र है उनका नाम है रवी राय लोग सभा के अध्यक्ष रह चुके उनकी मदद से ये पत्र मुझे मिला पार्लिमेंट की लाइप्रेडी से अब मैं तो कोई MP नहीं हूँ पार्लिमेंट में जा नहीं सकता लाइप्रेडी में भी नहीं जा सकता मैंने ये जानने की कोशिश की कि आखिर नहरूर जी के जीवन में वो कौन सी बात थी जिसके कारण वो गोहत्या को चालू रखना चाहते थे पत्र में वो लिखना है कि इससे विदेशी मुद्रा मिलती है तो क्या सिर्फ विदेशी मुद्रा ही एक बड़ा प्रशन था या इसके पीछे भी कुछ और था मेरा एक व्यक्तिकत मानना है वो गलत भी हो सकता है कि व्यक्ति अपने साथ्जनिक जीवन में जो कुछ भी करता है उसकी जड़ उसके निजी जीवन में जरूर होती है वो भारत का प्रधान मंत्री हो, राष्ट्रुपती हो देश के किसी संवेधानिक पद पर बैठा हुआ हो या कोई संत हो, महन तो हो, सादो हो, प्रफिसर हो, इंजिनियर हो, डॉक्टर हो या साधरन किसान हो, मजदूर हो, कोई भी व्यक्ति हो अगर वो सार्जनिक जीवन में कुछ कर रहा है तो उसकी जड़ें उसकी निजी जीवन में जरूर होती है पॉब्लिक लाइफ में व्यक्ति जिस तरह से विवहार करता है उसका रिफ्लेक्शन उसके प्राइवेट लाइफ से निकलता है मैंने नहरुजी की प्राइवेट लाइफ में क्या था जो गाई की हत्या के लिए वो इतने परिशाद और इसके लिए मैंने बहुत प्रयास किया उनके निजी जीवन के बारे में प्राइवेट लाइफ के बारे में बहुत दस्ता वेश मैंने एकट्टे किया कम जगम पांसों से ज़्यादा अभी मेरे पास है तो पता चला कि नहरूजी स्वयम गाई का मास खाते थे इसके पहले मुझे इतना तो मालूम था कि नहरूजी शराफ पीते और ये भी मालूम था कि च्वेन स्वोकर हैं दिन में साट से सप्तर सिगरेट पीते और भी बहुत कुछ मालूम था उनके चरित्र के बारे में लेकिन ये पहली बार पता चला कि वो गाई का मास भी खाते और उनके गाई के मास के बोजन को बनाकर तैयार करके लंच के रूप में भिजवाने का काम दिनली का वो बोटल करता रहा जहां अभी थोड़े दिन पहले जौर्ज भुश रोका और नहरू जी का एक लंच का खर्चा उस जमाने में तेरे हसार रुपई होता था जिस पर भारत के एक समाजवादी नेदाने बड़ी कड़ टिकपणी की थी राम मनोहर लोहिया उन्होंने संसद में एक दिन बहुत जोरदार भाशन दिया था कि नहरू तुमारा एक समय का भुजन का खर्च तेरे हसार रुपई है और भारत के चौदे करोड़ लोगों को दो समय खाने को रोटी नही तुमको शरम नहीं आती उस जमाने में संसद में लोहिया जी एक व्यक्ती थे जो नहरू जी को इस तरह से बोल पाते थे बागी तो सब नहरू के आगे पीछे दो मिला के गुमते रहते थे जब ये दस्तावेज मिल गए तो मैं समझ गया नहरू जी के मन में गाय की प्रती जो प्रेम था वो दिखावे का था गांदी जी को प्रभावित करने के लिए था और भारत का प्रधान मंत्री बनने के लिए था एक बार प्रधान मंत्री बन गए अब तो कोई कश्ट नहीं है कोई रोकने वाला नहीं कोई टोकने वाला नहीं और सरदार पटेल की मृत्यू के बाद तो कोई नहीं उनके सामने चुनोती देने वाला तो उनका असली रूप पूरे देश के सामने आया और यह जितनी बाते म तो हम समझ सकते हैं कि नहरूजी से कोई अपेक्षा नहीं कि वो गाय की रक्षा करने के लिए कुछ करें फिर मैंने सोचा नहरूजी के बादवालों को क्या हुआ उनका तो समझ में आप यह चलो ठीक बाद में इतने प्रधान मंत्री आये उनका क्या हुआ उन्होंने क्यों नहीं कानून बनाया गोरक्षा का क्योंकि गोरक्षा का कानून बनाने की बात 1947 से चल रही है जिस दिन आ जा दी मिली उस दिन से चल रही है और अपसंद 2006 आ चुका है लगवख 60 वर्श पूरे होने जा रहे है तो बात की प्रदाइट मंतरियों ने क्या किया तो वो रिकॉर्ड देखना शुरू किया तो पता चला कि एक बार शरी लाल बहादर शास्त्री ने और एक बार शरी मुरार जी देसाई ने पूरी इमानदारी से कोशिश की थी लेकिन उसमें कामयाब नहीं हो पाई मुरार जी भाई ने जब ये कानून बनाने का तै किया तब तक देर हो गया और उनकी सरकार गिर गई या मैं सोचू दूसरे तरीके से कि उनकी सरकार गिरा दी गई क्योंकि उनकी सरकार को गिराने के पीछे जो तर्क था वो हमारी गले आज तक नहीं उतरता गंबीर कारण कुछ और था और उसमें से एक गंबीर कारण है जो बिल्कुल इस्पष्ट देखता है मुराल जी देशाई की सरकार ने एक बहुत क्रांतिकारी काम किया था अमेरिका की सबसे ताकतवर कंपणी कोका कोला को हिंदुस्तान से बगा दिया था और वो भी इतने अपमान जनक तरीके से बगाया था कोका कोला को नोटिस दे दिया कोका कोला को मुराजी देशाई की मंदल में उद्योग मंदली हुआ करते थे जोल्ज फर्नांडी उन्होंने नोटिस दे दिया कि देखो तीन दिन में भारत छोड़ दो नहीं तो आपकी सारी संपत्ति को हम राश्पिये संपत्ति भोशित कर देगे और ये सिर्फ कोका कोला के लिए ही नहीं था हॉलेंग की एक बहुत बड़ी कंपनी इस देश में है जिसका नाम है यूनि लिवर जिसने नाम बदलके अभी धंदा शुरू किया हिंदुस्तान लिवर इसको भी नोटिस था कि आप अगर अपनी श्वियर एक्टूटी कम नहीं करते तो आपका भी धंदा बंतर आएंगे और अंद में वो नोटिस सभी में देशी कमपनियों को था जिनको ये कहा गया था कि आप भारत में अपनी पूंजी को कम कर दीजे नहीं तो आप सब को हम भारत से बगाएंगे ये एक बड़ा कारण था मुरार जी भाई की सरकार गिरानिये में और दूसरा कारण था मुरार जी भाई ने एक घोषणा की थी कि जैसे गुजरात को शराब मुक्त बना दिया वैसे पूरे देश को बना दी और आप जानते हैं कि गुजरात आज तक शराब मुक्त प्रदेश है यह लग बात है कि चोरी छुपे वहां मिल जाती है लेकिन कानुनन रूप से गुजरात में ना शराब बिक सकती है ना कोई पी सकता है ना कोई बना सकता है यह मुराजी देशाई का चमतकार है आज तक है तो मुराजी भाई ने का कि जैसा गुजरात में किया वो देश में कर देंगे तो शराब बाले सब बौक लाये कोई थे उनसे और मुराजी भाई ने एक तीसरा काम और किया था कि उन्होंने कहा कि बहुत जल्दी मैं गांदी जी का सपना पूरा करूंगा गोहत्या पर बंदी लगेगी और सारे देश में लगेगी और जो गोहत्या करेंगे उनको सजा कम से कम फासी की होगी तो इस पर ये कसाई लोग सब बिदग गए तो ये तीनों लोबी शराब बेचने वालों की लोबी लिदेशी कमपनियों की और ये कसाई लोगों की ये तीनों सरकार के खिलाफ थे और इन्होंने कोई शलियंत रचा होगा जिसका दुछ परिणाम मुरार जी बहे की सरकार चली थे एक बार ऐसा प्रयास शास्त्री जी ने भी किया था लेकिन वहां भी दुर्भा के क्या हुआ कि शास्त्री जी ये प्रयास को शुरू करके ताश्कंद गए समझोता करने पाकिस्तान से जन्वरी 1966 में और वहां से जीमित वापस नहीं लोटे कानून बनाने के लिए जो पूर कोशिश की थी वो वहीं की वहीं रुप गए उसके बाद इस देश में आखरी कोई प्रधान मंत्री था जिसमें गोरक्षा का कानून बनाने का प्रयास किया वो थे श्री अटल विहारी वाजपई जिन्होंने सबेरे सबेरे लोग समा में एक विदेहक लाया और शाम को उसे वापस ले लिया क्यों तो मुराजजी देश सच्टोरी श्री अटल विहारी वाजपई की सरकार को समर्थन देने वाली दो बड़ी राजनक एक पार्टिया एक का नाम तेल वुदेशम और दूसरी त्रणमूल कॉंग्रेस दोनों ने लोग सबह में कहा कि अगर ये विदेहक आएगा और बहस होगी तो हम अभी सरकार से समर्थन वापस लेते हैं और सरकार गिराते हैं मंतव एनर्जी ने जब ये बयान दिया लोग सबहा में तो बाहर आज में ही उनको पत्रकारों ने पूछा कि आप ऐसा क्यों बोल रही है अगर दूसरी तरफ ये जो त्रणमूल कॉंग्रेस जैसी ही एक पारिटी है तेलोगु देशम उसका जो मुख्य चंदरवावु नाइटू उसने हैदराबाद में वयान दिया कि अगर सरकार में गोहत्या का विदेव पारिट कराया तो कल समर्थनम वापस लेते तो श्री अटल भी हरी वाजपई अपनी सरकार बचाने के चक्कर में वो बिल जो सविरे लाया वो शाम को बिना वहस के वापस ले लिए सरकार बचाना उस समय उनके लिए मुख्य था गोहत्या रुकवाना मुख्य नहीं बना मेरा अटल जी को समय चिठी लिखी थी कि काश आपने सरकार गिर जाने दी होती इस मुद्दे पर तो गारंटी की बात थी कि अगली वारा आप टू धर्ड मेजोरिटी से इस देश में चुद कर आते क्योंकि गोहत्या का विशय भारत के 80 करोण लोगों का 85 करोण लोगों का हिर्दय का मामला है हिर्दय से जोड़ा हुआ विशय लेकिन वो इतनी धूर दर्शिता नहीं दिखा पाए और वो सरकार भी गई और गोहत्या तो फिर आज तक होई रही है तो ये आज़ादी के बाद की कहानी है इतनी बार कोशिश होई लेकिन संसद में आज तक कानून नहीं बना कारण क्या है इसके पीज़े इस पर आजकल मैं थोड़ा खोज कर रहा हूँ क्यों संसद में कानून नहीं बनता है क्यों कुछ सांसत खड़े होकर चिलाने लगते हैं जब भी ये विशे आता है बहस के लिए हमारे भारत में राजनेतिक दलों में ऐसे कई नेता हैं ये बात कहने के लिए आप मुझे माफ करेंगे हमारे राजनेतिक दलों में ऐसे कई नेता हैं जो गाए का मास बेच कर अपना दंदा चला रहे हैं कई नेता हैं यह से और इस हिंदुस्तान में 3600 जो कतल खाने चल रहे हैं रजिस्टर उन मेंसे 50-60 प्रतिशव कतल खाने राजनेतिक नेताओं के हैं जिनकी पूजी से यह काम चल रहा है तो जबी भी गोहत्या का विशे आता है संसत में किलना के खड़े हो जाते हैं कहते हैं गोहत्या रुकनी नहीं चाहिए और उसके विचित्र विचित्र तर्क देते हैं कुतर्क करते हैं जैसे एक कुतर्क करते हैं महाराष्ट के भी कई नेता हैं वो बहुत कुतर्क करते हैं उनमेंसे एक मेता तो वो बरतमान मकरशी मंत्री है उन्होंने एक बार कुतर्क किया कि गाय की हत्या अगर हमने रोक दी तो गाय की संख्या इतनी बढ़ जाएगी उनको रखेंगे कहां ये बयान श्री शरप पवार ने दिया और मुंबई में दिया प्रेस कॉंफरेंस में दिया सोभागी की बात थी कि वो दिन मैं मुंबई में था जिस दिन उनका ये प्रेस कॉंफरेंस में स्केट में बेंट आया अगले दिन वो बयान की कॉपी लेके मैं चला गया मिलने उनसे मैंने कहा आपने यह कहा है कि अगर गाय को हमने बचा लिया तो इनकी संख्या इतनी बढ़ जाए कि इनको रखेंगे कहा आप क्यों परिशान है आपके घर में रखने नहीं आ रहे हैं इतना तो पक्का है और अगर आपकी बुद्धि इतना ही काम करती है कि गाय को बचाने से उसकी संख्या बढ़ जाएगी तो यही तर्क मनश्यों पर भी लाबू हो जाता है सीदे सीदे से लाबू होता है कि मनश्यों को क्यों बचाया जाए इनकी संख्या बढ़ जाएगी तो इस तामाने मनशों की संख्या कम करने के लिए कटल करवा ही है इनका तो उनोंने दूसरी बात करी चारा कहां से लाएंगे चारा कहां से लाएंगे तो मैंने कहा बगवान ने इस देश में व्यवस्था ऐसी की है आप क्यूं परिशान है उसके लिए बगवान की विवस्ता में आप क्यों दखल दाजी कर रहे हैं बगवान ने इस देश में जितनी भी फसल दी है जितनी भी फसलों के बीज हमारे पास है चौदे सो किसम की फसलें भारत में कोती है हर एक फसल के तीन हिस्से हैं हर एक पाउधे के तीन हिस्से है उपर का एक हिस्सा है वो मनुश्यों के लिए है पक्ष्यों के लिए है बीच का हिस्सा है वो सब पश्वों के लिए है और अंत का जो जड़ वाला हिस्सा है वो धर्तिमाता के लिए है प्रकरती की बनाई हुई विवस्ता है, इसमें आप क्यों परिशाने की चारा कहां से आएगा। हिंदुस्तान में सदब्तर कोटी किसान खेती करते हैं, और सदब्तर कोटी किसान में लगवग साथ कोटी किसान जवारी पैदा करते हैं। जवारी का बहुत थोड़ा सा हिस्सा मनश्व के काम आता है। जवारी का पूरा पेड़ अगर आप गिनें, तो उसका मुश्किल से दस टका हिस्सा जो उपर का होता है, वो मनश्व के काम का है, बाकी का सब्तर से पिछप्तर का हिस्सा वो गाए के काम का है, बैस के काम का है, पशु के काम का है तो चारे की कमी कहां से आई गेहूं की फसल देख लो गेहूं की फसल का मुश्किल से 10 टका हिस्सा मुनिश्व के काम का है बाकी 70-80 टका गाय के बहस्स के काम का है तो चारे की समस्या कहां से आई यहूँ पैदा हो रहा है जबारी पैदा हो रही है चावल की फसल का बहुत चोटा सा हिस्सा गुनुष्विक के काम का आ है बागी जानवरों के काम का है तो चारे की कहां कमी है इस देश में आप क्यों परिशन हैं फिर उनका तीसरा को तरक गाई बूरी हो जाती है तो क्यों पालना तो मैंने का आई भी बूरी हो जाती है उसको क्यों पालना क्योंकि आई अलग है गाई अलग है मैंने का मेरे लिए तो आई और गाई दोनों एक ही जैसी क्योंकि बच्पन से मैंने यही सुना है गाए हमारी माता है देश दर्म कानाता तो मेरे लिए तो आई और गाए दोनों सरीखी है तो गाए बुड़ी हो गई इसलिए कतल होनी चाहिए तो आई भी बुड़ी हो गई इसलिए कतल होनी चाहिए फिर आखरी कुतर कि दूद नहीं देती है फोगट में क्यों खिलानी का उसको तो मैंने का दूद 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 आई भी नहीं देती है थोड़े दिन के बाद हमारी आई हमको जास्ती से जास्ती एक साल दूद पिलाती है और ये गव माता तो जीवन परियंत दूद पिलाती है इसका इस्थान तो आई से भी मुचा है तो उसके बाद उन्होंने का आपसे बात करना बेकार है मैंने का मुझे भी आपसे बात करना बेकार लगता है जो आदमी को इतना नहीं समझता कि गाई को भारत में घाश चारे की कमी नहीं है और गाय बूरी हो गई तो बेच देनी चाहिए, कतल हो जाना चाहिए ये तो बहुत खतरनात मान सकता है इससे अच्छे तो अंग्रेज थे क्योंकि वो खुलकर कहते थे कि हम तो गाय काटते हैं हमारे भोजन के लिए ये तो काले अंग्रेज उनसे जादा खतरनात है जो भारत है और भारती अता का लबादा ओड़े हुए हैं और दिमाख में पूरी अंग्रेज यत बरी हुए है और मैं आपको एक और बात कहना चाहता हूँ कि ये जो कुतरक ही ये सिर्फ शरत पवार का मैंने नाम इसलिए ले लिया कि वो प्रतीक व्यक्ति है वरना ये कुतरक हिंदुस्तान के बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों के कुतरक बन चुके और खासकर ऐसे पढ़े लिखे लोग जो उनको थोड़ी अंग्रेजियत की सिख्षा मिली है कॉन्वेंट में पढ़े हैं इंजिनेर डॉक्टर बने हैं उनके भी ये कुतरक बन चुके है शरत पवार तो प्रतीक मातर वहां कोई और भी हो सकता है जो इसी तरह की बात करे ये कुतरक आए कहां से किसमें डाले हैं हमारे देश के पढ़े लिखे लोगों के दिमाद में कौन जिम्मेदार है इनके लिए ये भी मैं समझने की कोशिश कर दो तो पता चला कि ये कुतरक भारत से नहीं पश्टिम से आ रहे हैं वेस्ट प्रेस हैं उनके इडियंस हैं जिनको हम इस्तेल कर रहे और इनी पतरकों के आधार पर भारत में सरकार चलाने वाले लोग और सरकार चलाने के लिए मदद करने वाले अधिकारी दोनों मिलकर गाय की हत्या करवाने में लगे हुए और मैं आपको एक बहुत कड़ी बात कह रहा हूँ वो ये कि भारत का एक मंत्राले है जिसका नाम है कृष्वी मंत्राले कृष्वी मंत्राले के नीचे काम करने वाला एक मंत्राले है पशूधन मंत्राले माफ करिए ये पशू धन मंत्रा ले नहीं है पशू कतल मंत्रा ले है क्योंकि वहां से जितने भी नोटिस जारी होते हैं जितने भी नियम काइदे बनते हैं कानून बनते हैं वो सब पशूओं के कतल के समर्थन में और पशू हत्या रोकने के विरोध ताजा उधारन महराश्ट्र में छे लाख मुर्गियों को मार गाला क्या तर्क है एवियन फ्लू होगा हुआ है किसी को लगवग पंदर दिन हो गए है मैं पूरे भारत के कई हॉस्पिटल्स के साथ लगातार संपर्क में हूँ कि आपके पास कोई एवियन फ्लू का केस आया हो तो बताईए कहीं नहीं आया फिर छेलाख मुर्गियों को मार गाला की साथार पर कि उनसे वाइरस फैल सकता है फैला तो नहीं फैल सकता है इसकी गारंटी क्या है और भारत एक ऐसा अद्मुद देश है दुनिया में जहां कोई भी वाइरस जल्दी से फैल नहीं सकता क्योंकि सूरी का पर काश इतना तीखा है इतना तेज है कि सेपनों किसम की वाइरस तो ऐसे ही मर जाते यूरोप में ये समस्या है कि वहां बहुत तेजी से वाइरस फैलते हैं क्योंकि साल में नो महीने सूरी का पर काश नहीं होता है यूरोप के सभी देशों में आप जानते हैं एक साल में नो महीने सूरी का दर्शन नहीं होता और साल में 6 महीने तो माइनस 40 degree centigrade ताप मान होता है तो इतने ठंड वाले इलाके में अगर कोई flu फैले, virus फैले, bacteria बने और वो multiply करे तो समझ में आता है क्योंकि उसको control करने की कोई व्यवस्ता नहीं है भारत जैसा तो देश दुनिया में अद्बुत है जहां साल के बारो महीने सूरी प्रकाश मिलता है, हर दिन सूरी प्रकाश मिलता है और आजकल का समय तो 38 degree centigrade का है जिसमें कोई virus पनपना ही बहुत मुश्किल है और इसी कुतर के आधार पर 6 लाक मुर्गियों को मारगा लाग, बेदर्धी के साथ बिना सोचे समझे कि इन मुर्गियों का हमारे जीवन को चलाने में कोई उप्योग होता है ये उप्योग नहीं कि वो अंड़ा देती और हम अंड़ा खाते है उससे ज़्यादा बड़ा उप्योग है जो हमें आज तक पता नहीं चला है इस प्रकरती के चक्र को नियमित रखने में मुर्गियों की मुर्गों की बहुत बड़ी भूमिका है हमारे शरीर को नुकसान पहुचाने वाले जो छोटे जीव हैं जो शरीर के शत्रू हैं उनको खाने का काम ये मुर्गी और मुर्गी करते रहते चुन चुन के उठा लेते हैं जमीन पैसे ताकि मनुष्य सुरक्षित रहे तो हम मनुष्यों को सुरक्षा देने के काम में जो मुर्गी और मुर्गे लगे हैं उन मुर्गे और मुर्गियों को मनुष्य को बचाने के कुतर की आधार पर कतल करवा दिया सरकार ऐसे अगर हमारी सरकार को चलने वाले नेता है और ऐसे हमारे देश को चलने वाले अधिकारी है तो बगवान इनको जन्दी से उठाए और इनको उसी गती में पहुँचाए जिस गती में छे लाफ मुर्गियां अभी पहुँचाई गई जल्दी से इंपो उठाए क्योंकि इनका वोज अभी सहा नहीं जाता ऐसे ऐसे कुतरक जड़ते हैं और मुर्ख ताकी परिक्षा देते हैं पराकाश्टा कभी भी ऐसा कोई एक विचित्र कुतरक आ जाएगा कुत्तों को मारेंगे हाँ कुत्तों को मारेंगे और अभ्यान चला रखा है कई मिनिसिपल कॉर्पुरेशन्स ने वाकाइदा अभ्यान चला रखा है स्क्रिड ओप मारो उनको जिन्ना मत रहें तो खतम कर दो और इन मुर्खों को मालूम नहीं है कि कुत्ते हैं आदमी के लिए कितने जरूरी है कुत्तों की जरूरत आदमी को कितनी है ये जौर्ज बुश से पूछनो बता देगा आप आपको मालूम है जौर्ज बुश को अपनी सुरक्षा का सबसे ज्यादा भरोस्ट खतों पही है और आपको ये मालूम है कि जॉर्ज बुश दुनिया के किसी भी देश के प्रवास पे जाता है तो उसकी सुरक्षा के 56 कुट्टे उसके साथ जरूर जाते हैं और उन सभी कुट्टों का जॉर्ज बुश ने बाकाइदा उहदा ते किया हूँ पोस्ट है उनकी अभी हमारे हां संसत में अभी थोड़े दिन पहले बवाद हुआ ना गांधी जी की समाधी पे जॉर्ज बुश गया उसके पहले उसका कुट्टा गया और उस कुट्टे ने पहले गांधी जी की समाधी का चक्कर लगाया सूं सूं कर देखा वो कुट्टा साधारण नहीं है जॉर्ज बुश का सारजेंट है और जॉर्ज बुश ने उसके रुकने के लिए स्प्वेशल होटल की विवस्था की थी और पूरा एक होटल जॉर्ज बुश के चप्पन कुट्टों के लिए बुक था दिल्ली का चप्पन कुट्टों के लिए पूरा होटल बुक था और उस होटल के मालिक को कह दिया गया था कि ये आपको करना है तो मालिक कह रहाता कि अब तक तो मेरे कमरों में आदमी रुके हैं अब ये कुट्टे रहेंगे तो उनका हाँ ये खास कुट्टे है इनकी जरूरत अमेरिका के राश्टुपती को है और उनकी सुरक्षा के काम में ये लगे हुए है तो कुट्टे कितने महत्वपूर होते हैं ये जरूरत उससे पूछ ले और हमारे देश के मिनिसिपल कॉर्पूरेशन उनको मारने में लगे हुए और इतना ही नहीं उससे भी ज़्यादा खतरनाक काम कि अगर उनको मार नहीं सको तो उनका नस्बन भी करा दो ताकि उनकी आगे जनरेशन ना बढ़ सके ऐसे ऐसे विचित्र बुद्धी के लोग इस देश को चला रहे हैं कहते हैं जी कुट्टे ने काट लिया तो मैं उनसे कहता हूँ कि आप बिलकुल घबराओ मत कुट्टे के काटने से तो जरूर बच जाओगे उससे ज्यादा खतरनाक तो आदमी है उसने काट लिया तो बचने के कोई चांसे नहीं कुट्टा तो हमेशा वफादारी मिभाता है आदमी का कोई भरुसा नहीं और आपको अब मैं बहुत सीरियस बात बताने जा रहा हूँ कि कुट्टों की क्या जरूरत है इस देश को हमको थोड़े दिन पहले सुनामी आया था आपने सुना और सुनामी आया तो मैं और मेरे कुछ दोस्त सहयोगी मिलकर सेवा कारे करने के लिए अंडमान में पोबार गए थे लगवऑ एक महीने हमने वहाँ सेवाकारी किया था क्या सेवाकारी किया था वहाँ के लोग जो भेंकर सुनामी से प्यूनित थे उनको इस्ट्थ बहुत था मेंटल इस्ट्रेस और अकथर ऐसे बड़े में इस्ट्रेस होता है और उसकी दवा सबसे अच्छी होमियो पैथी में है यह थोड़ा होमियो पैथी जानता हू oike तो मेरे होमियो पैथी डाक्टर दोस्तों को लेके एक हैने हमने वहाँ सेवाकारी किया था लगवाग साड़े तीन हजार मरीजों को होमियोपेटी की दवाएं देकर मेंटल इस्प्रेस से बाहर लाया था तो उस समय में जितने भी गाउं में गया अंडमान्मी को बार के हर गाउं में एक प्रशन पूछता था लोगों से कितने लोग मरें तो किसी गाउं में सो लोग किसी में डेड़ सो किसी में पचास किसी में सतर किसी में पिचतर एक गाउं में तो पता चला डेड़ हजार लोग मरते अचाल ये प्रश्ण पूरा होने के बाद दूसरा प्रश्ण में जान बूझ के पूछता था कि आपके गाओं में कितने जानवर मरें तो पता चला एक भी नहीं कुटा मरा नहीं मरा गाए मरी नहीं मरा बहंस मरी नहीं मरा बंदर मरा नहीं कौन जानवर मरा एक भी नहीं अच्छा फक्षी कितने मरे एक भी नहीं और मनश कितने मर गए शत्ती सदा है कैसे मर गए तो इसका उत्तर मुझे गाओं के एक सरपंच ने दिया आपको मालूम नहीं मनश मूर्ख होता है तो मैंने का इसका कहने का मतलब क्या है आपका उन्होंने का मनश महामूर्ख होता है जानवरों को मनश से ज़्यादा अकल होती मैंने पूछा बता दीजे मुझे सिप्ल कर दीजे उन्होंने का मैं बताता हूँ वो सरपंच मुझे मिला अन्दमान निकुबार के गाउं में उस गाउं का नाम है बंबू फ्लैट अन्दमान निकुबार की जो राजधानी है वहाँ से साथ मील नौटिकल मील समुद्र में अंदर एक टापू में टापू पर ये गाउं तो सरपंच ने कहा कि देखो मैं आपको बताता हूं जब सुनामी आया उससे दो दिन पहले मेरे कुट्टे को मालूम था कि सुनामी आ रहा है जब सुनामी आया उससे दो दिन पहले मेरी गाई को मालूम था कि सुनामी आ रहा है जब सुनामी आया तो मेरी भेंस को मालूम था कि सुनामी आया तो मेरे घर के चूहों को उंधर को मालूम था कि सुनामी आया तो बिल्ली को मालूम था कि सुनामी आया तो कीवी, कीवी, आंट्स को मालूम था कि सुनामी आया तो लेकिन हम मोरुखों में से किसी को नहीं मालू था कि सुनामी आ रहा है। था कि सुनामी आ रहा है। और हमारे घर के आसपास रहने वाले ये जानवर कुटा, बिल्ली, बंदर, कीड़ी, छीटी, काई, बेंस इन सब को मालूम था 24 गंटे पहले, 48 गंटे पहले सुनामी आ रहा है। तो मैंने पूछा इनको कैसे मालूम था तो सरपंच ने कहा कि देखिये बात ये है कि सुनामी जिस दिन आया उससे दो दिन पहले मेरा कुटा भाग गया। गाए चली गई, बेंस चली गई, मैंने कसके पकड़ के गाए को रस्टी बादी थी, रस्टी को तोड़ के चली गई मेरे घर में एक बंदर था, वो भी चला गया। दो दिन मुझे घर में चीटिया नहीं दिखाई दी, जो रोज निकलती, उदर नहीं आया, वो भी कहीं चले गई, बिल्ली नहीं आई, वो भी कहीं चले गई, तो मैं समझ गया कि जरूर कुछ गडबड होने वाली है, तो वो सरपंच ने कहा कि मैं भी चला गया, घर चोड पाना, लोगों को बताना, कि सुनामी में एक भी जानवर नहीं मरा, मनश च्छतीस हजार मरे, इसका माने मनश की अकल कम है, जानवरों की उससे जादा है, इन जानवरों को ईश्वर का दिया हुआ कोई मरदान है, या सिक्स सेंस है, जिससे ये पता कर लेते हैं, और जानव जानवरों में सबसे पहले पता जिसको होता है, वो ये कुत्ता ही होता है, और हमारे मूर्ख महानगर पालिका की अधिकारी इनी कुत्तों को मारमे में लगे हुए हैं गाउंपा, कल पना करो सब कुत्ते खतम हो गए तो, तो दुबारा सुनामी आएगा तो बताने वाला को होई नहीं होगा। आगे से कहना तू आत्मी है? कुछ को अकल नहीं है? चमस्ता नहीं है? और जितना ग्यान उस सरफंच ने मुझे दिया, मैं अभी बूत हो गया. मैंने चलते चलते सरफंच को पूछा भाई, तुमको ये ग्यान कहां से मिला? तो उसने कहा कि ये ग्यान हर एक व्यक्ति को मिल सकता है, अगर आँखें खुली रखें, कान खुले रखें, तो ये परिस्तिती जो पूरी हमारी है, परियावरा, इसमें ये ग्यान भरा पुड़ा है. मैंने पूचा थोड़ा दे दो मुझे भी, तो उसने कहा लिख लो, और कभी भी टेस्ट कर लेना फेल नहीं होगा ये. सेटलाइट फेल हो जाएगा, ये फेल नहीं हो. उसने मुझे कुछ ऐसी बातें बताई है, जो आज तक मैं परिक्षन कर रहा हूँ और सही सित्थ हो रहे. वो कहता है कि अगर चीटी, केड़ी ज्यादा संचा में बाहर निकले और खाना एकठा करके ले जाने की कोशिश करे तो समझना बहुत ज्यादा बारिश होने वाली है, बार आने वाली है, फ्लड़ आने वाली है. और ये जो मुंबई में अभी थोड़े दिन पहले फ्लड़ आया ना, फ्लड़ आने से दो-तीन दिन पहले मुंबई के बहुत घरों से ये जानकारी मैंने कन्फर्म की और उनने का बात आपके बिल्कुन सही है, दो-तीन दिन पहले धेर सारी चीटिया निकली थी, और सब खाना ले लिए जाकर इकठा कर रही थी, चीटि का सुभाव है कि वो कभी भी इकठा नहीं करती कुछ भी, लेकिन इकठा मुझ जब करती है तो समझना कोई बहुत बड़ी आपत्ती आने वाली है. मंबई की फ्लेट के बारे में सेटलाइट फेल था, मौसम विभाग फेल था, सब फेल थे, लेकिन चीटि ने बराबर अपना देशाब रखा. वो सरपंच ने कहा कि देखो कोयल, कोयल अगर कभी घोसला बनाए अपना, तो समझना भयंकर बाड़ाने वाली है, क्योंकि कोयल का सुभाव है, अपना घर नहीं बनाने का, वो कववे के घर में अपना अंडा देती है, लेकिन अपना घर बनाए तो समझ लो, कोई बहुत बड़ी आफ़त आने वाली है. और उसने ऐसी मुझे बीसियों बातें बताई, बकरी के बारे में, भेड़ के बारे में, गाए के बारे में, कुत्तों के बारे में, और वो सब बातें पिछले कई महीने से मैं देख रहा हूँ जगे-जगे, एक-एक सच निकल रही है, इसका माने इन जानवरों को हम से ज़्यादा सैंस है, और इनकी प्रकर्ती की व्यवस्था को चलाने में, बहुत बड़ा योगदान है, और हम हिंदुस्तानियों में, सबसे पहले अगर किसी एक व्यक्ति को ये बात समझ में आई थी, तो वो थे बगवान महावीर, उनको ये समझ में आ दिया था, क्यों, 14 वर्ष की तपस्या उनकी जंगल में पुई थी, और जंगल में इनी जानवरों के साथ रहे थे, तो देख लिया उनका सुभाव, समझ लिया उनका ग्यान, कितनी उची है उनके ग्यान को परकने की शक्ति, ये सब समझ लिया, तो अहिंसा का दर्शन दे दिया, कि देखो भाई, किसी जीव को मत मारो, क्योंकि तुमारे जिन्दा रहने के ये, ये जीव का जिन्दा रहना जरूरी है, तो अहिंसा का दर्शन उन्हों ने दिया, इसलिए, कि जो जीव जगत है, इसको चलाने में जीवों की जो भूमेका है वो उनको समझ में आ गई 14 साल में वो आजको हमकोच में ने लेख और उनके समझ में आई तो उनョनों ने अहिन्सा का सिधान्त दिया और जीओ और जीओं और जीने दो ये बात को पूरी ताकत से कहा अहिंसा का सिध्धान्त महावीर स्वामी ने इसलिए नहीं दिया कि हम कमजोर है या दूसरे ताकतवर है या दूसरे कमजोर है हम ताकतवर है इसका कमजोर और ताकतवर से कुछ लेना देना नहीं है इसका संबंद है प्रत्रवी जगत को चलाने में ब्रमान्ड को चलाने में हर छोटे जीव की बड़ी भूमिका है इसलिए उसको जिन्दा रखो ताकि तुम जिन्दा रखो और ये बात महावी स्वामी के बाद अगर किसी को समझ में आई तो वो गौतम गुद्ध थे और इन दोनों के चले जाने के बाद जिसको समझ में आई वो महात्मा गांदी थे अब कोई दिखता नहीं जिसको ये समझ में आता हूँ तो परिणाम क्या हो रहा है बड़े पैमाने पर जानवरों का कतल हो रहा है गाय का, भैस का, बकरी का, बकरे का, कुत्तों का गाय का अंकणा मैंने बताया ढ़니다 का, बड़े तौटे जानवरों की संख्या करूडों में है गिनी नहीं जा सकती है तो भारत एक ऐसा देश बन गया है जहां कतल ही कतल होता है और दुख मुझे इसी बात का है कि इसी भारत देश में महावीर स्वामी हुए इसी भारत देश में महात्मा गुद्ध हुए, इसी भारत में गांदी हुए, इसी भारत में राम हुए, क्रश्न हुए, जिन्दगी परियंत जनोंने अहिंसा हमको बताई और सिखाई, उसी भारत में इस समय सबसे जादा हिंसा हो रही है, और जानवरों के प्रती तो कितनी क प्रूरता होती है जानवरों के खिलाफ तो आप कभी चले जाइए मुंबई में देवनार नाम का एक गाउं है वहाँ पर एक कतल खाना चलता है कैसे कतल किया जाता है आप देख लीजिए अपनी आखों से आंदर प्रदेश में मेदत नाम का एक जुला है वहाँ पर एक और क कतल खाना चलता है अलकबीर उसको देखा ये पता चलेगा और अंगाबाद के आसपास कई कतल खाने चलते हैं इनको देख लीजिए जब मैं इस शहर में घुसता हूं तो इतनी तेज बद्बू आती है फिर पूछता हूं क्या है तो पता चला जानवरों की हट्डियों को तीसने का कारवान है और अंगाबाद के माथे पर कलंक जैसे संपोर भारत देश में जगे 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 जो कतल खाने चलते हैं मैंने तो कई कतल खाने देखे हैं और उन पर वीडियो फिल्म बनाई 20-25 मिनट कितनी खुरूरता से काटा जाता है जानवरों को गाई को काटने बोगाए से पहले क्या करते है 5-6 दिन वहुखा रखते हैं और जहां से उसको भर के लाते है ट्रक में केक्परिसीटी होती है तीन या चार गाय की तो उसमें 200 गाय भर के लाते ये अर ये ट्रक हर एक शहर और मधायों की कृपास। पिर पॉहच जाते हैं कटल खाने में फिर क्या होता है? पांच छी दिन उनको और रखा जाता है भूखा खाना नहीं क्छिलाए जाता तो अद्मरी हो जाती है कान पिर क्या किया जाता है? गाय को पहरों से उल्टा बांग कर lटका देते हैं मुह बांग देते हैं, फिर उसके बाद 100 डिगरी टेंपरेचर पर पानी की वाश गाय के शरीर पर फिकी जाती है, और लगाता है एक देड़ घंटे, परिणाम क्या होता है कि उसका शरीर फूलना शुरू करता है, और फूलते फूलते जब वो मैकसीमम कैफिसिटी में आ जाता है, तब जाके उसकी गरदन काटी जाती है, और गरदन काटके थोड़ी देर उसको लटका के रखा जाता है ताकि पूरा खून निकल आए, फिर उसके बाद जब गरदन कटके गिर जाती है, अंतिम खून की बू एक्सपोर्ट की जाती है, फिर माज निकला जाता है, उसको धोग पैक करके डिबो में बन किया जाता है, और फिर वो एक्सपोर्ट हो जाता है, फिर जो खून निकलता है, उस खून को भारत की ही कुछ कमपनियां खरीद लेती हैं, उससे वो हेल्थ टॉनिक बनाती है, भा दॉक्टर लोग उस हेल्थ टॉनिक को प्रिस्क्राइब करते हैं हर उस मां को जो गर्वबती है क्या बोलकर कि आपके शरीर में खून की कमी है तो इसको यह पूर्टी करेगा मैं कई डॉक्टरों से मिला और उनको पूछा कि आप डेक्सुरेंज का ही प्रस्क्रिप्शन क्यों करते हैं खून की कमी दूर करने का तो सबसे बड़ा उपाय है मुंग फली का दाना शिंडाना गुड़ के साथ खाओ खून की कमी दूर होती है चना गुड़ के साथ खाओ खून की कमी दूर होती है गाजर का रस्पी हो खून की कमी दूर होती है आप ये डेक्सुरेंजी क्यों लिखते हो खून की कमी दूर करने तो एक डॉक्टर जो मेरा दोस्त है धीमे से कहा है यार इसमें कमीशन मिलता है अब किसी मरीच को मैं कहूं कि गाजर का रस्पी हो तो क्या कमिशन मिलेगा। किसी को मैं कहूँ कि शेंग दाना गुड के साथ खाओ तो क्या कमिशन मिलेगा। किसी को मैं कहूँ कि ये खाओ चना और गुड खाओ तो क्या कमिशन मिलेगा। डेक्स उरेंज का मैं प्रस्क्रिप्शन करता हूँ क्योंकि कमपनी कमिशन देती है तो उसी डॉक्टर को मैंने कहा कि तुम तुम तुमारी पत्मी के गरबबती होने पर ये दवा लिख सकते हो उसको उसने का ना ना कभी नहीं तो दूसरों को कैसे लिख देते हो तुम कैसे डॉक्टर हो डॉक्टर हो कि कसाई हो ये मराज के भाई हो क्या हो तो जो दवा तुम तुमारी पत्नी को नहीं लिख सकते हो वो दूसरे मरीजों को कैसे लिखते हो तुम तुम तुमारे हाथ नहीं कांपते सिर्ख कमिशन का लाले चितना बड़ा हो गया और अभी थोड़े दिन पहले मैंने मेरी आँखों से एक विचितर द्रश्ट देखा कलकत्ता में मैं एक बार गया था थोड़े दिन पहले तो वहाँ एक कसाई खाना है मोरी ग्राम वहाँ 11,000 गाय रोज खटती है मोरी ग्राम और इस कतल खाने की विशेश्टा ये है कि ये 1757 से चल राए 1757 में इस कतल खाने को शुरू किया था रॉबर्ट क्लाइब में जब उसकी सरकार बन गई थी कलकत्ता में आपको मालूम है प्लासिक अयुद्ध हुआ इस इडिया कंपनी की सरकार बनी रॉबर्ट कलाइब प्रदान मंत्री बन गया कलकत्ता का और ये सब घटना 1757 की है तो प्रदान मंत्री बनते ही उसने कतल खाना जो खुला वो ये ही था मोरी ग्राम और रॉबर्ट क्लाइब के जमाने में उसमें तीन सो गाय रोज पटती थी आज उसमें ग्यारे हजार गाय रोज पटती मास ऐसे ही एक्सपोर्ट होता है तरीका वोई है काटने का जो मैंने थोड़ी गिल पहले बताया लेकिन जो खून निकलता है उसको कुछ लोग खरीद के ले जाते हैं मैंने देखा कि वो सब चाय के व्यापरी तो पूछा भहिया तुम क्या कर रहे होई कहते हैं यार क्या वदाए इसकी जरूरत पढ़ती है क्या जरूरत पढ़ती है तो कहते हैं कि जो चाय है ना असली चाय वो तो पत्ते वाली है वो तो हमको देखने को भी नहीं मिलती और टी बैक्स में पहक होके सब एक्सपोर्ट हो जाती है अब पत्ते वाली चाय को चुनते समय जो टी डस्ट रह जाती है पीछे से तूटी हुई छोट छोटी डंडिया वो भारत में बिती है अब उसकी समस्या ये है कि उसको पानी में डालो तो पूरा कलर नहीं आता तो स्टी डस्ट पर जानवरों के कतल खानों से निकाले गए खून की कोटिंग करके सुखा के भारत में बेचा जाता है और भारत वासी जिस दिन उपवास करते हैं उस दिन चाय जरूर पीते हैं और शाकाहरी लोगों का एक ही पेय बचा है वो अप चाय है शाकाहरी संपून 100% वेजिटेरिया है वो ही चाय पीते हैं और कुछ लोग तो ऐसे विचित्र हैं जो कहते हैं कि राजी भई ये चाय ना पीए तो संदास नहीं होती टॉइलेट नहीं होती स्टून पास नहीं होती कुछ लोग कहते हैं ये चाय ना पीए तो सिर में दर्द होता है काम नहीं कर सकते कुछ लोग कहते हैं ये चाय ना पियें तो फ्रेशनेस नहीं आती कुछ लोग कहते हैं ये चाय ना पियें तो काम नहीं क्या विचित्र विचित्र कुतरक गड़ते हैं और मुंबई में एक बाजार है मूल जी जेखा बाजार वहां हर मिनट पे चाय पीते हैं हर दूसरे मिनट पे चाय पी ते दिन में 20, 25, 30, 40 प्याले पी जाए कोई उच्पे नहीं ऐसा सब विचित्र खेल इस देश में चलता है मुझे दुख इस बात का है कि जो हिंसा कर रहे हैं जानवरों का कतले कर रहे हैं वो तो पाप के भागीतार है ही जो अपने को अहिंसक मानते हैं और इस पद्दती से चाय पी रहे हैं या डेक्सुरेंच खरीद कर अपनी पत्वी को पिला रहे हैं या बच्चों को दे रहे हैं वो भी इस हिंसा के भागीतार है और भारतिये शास्त्रों में लिखा गया है कि हिंसा करने का जितना पाप प्रत्यक्ष हिंसक को होता है माने जो हिंसा कर रहा है उसको जितना पाप होता है हिंसा की मदद करने वाले को भी उतना ही पाप होता है ये सब खेल चल रहा है मुझे दुख एकी है कि अहिंसा प्रधान भारत देश में भयंकर हिंसा पो रही है और कुतर कुस्ते बड़े विचित्र विचित्र है जानवरों की संख्या बढ़ जाएगी तो कहां रखेंगे उनके भोजन की क्या विवस्ता करेंगे इसलिए काटते रहो उनका मास बेचते ये जब बहुत ज़्यादा परेशानी बन गई मेरे जैसे लोगों के लिए भारत में जानवरों का कतल, गाय का कतल, गाउवच का कतल तो हम सब लोग बहुत साल से प्रयास कर रहे हैं कि किसी तरह ये रुखना चाहिए तो उसी संदर में एक बार क्या हुआ सनुन्वी सो अठानवे में मैं और मेरे जैसे कुछ समविचारी लोगों ने एक मुगदमा किया सुप्रिम कोड में पब्लिक इंट्रस्ट पिटिश्व एक संस्था है भारत में उसका नाम है अखिल भारत प्रश्वी गोसेवा संदर एक दूसरी संस्था है उसका नाम है अहिंसा आर्मी ट्रस्ट दोनों ने मिलकर एक मुगदमा कर दिया बाद में पता चला गुजरात सरकार भी उस मुगदमे में शामिल हो गई सुप्रिम कोड में मुगदमा आया और हमारा मुगदमा ये था कि गाए और गोवंच की हत्या नहीं होनी चाहिए सामने जो कसाई लोग थे उनका तर्क था क्यों नहीं होनी चाहिए जरूर होनी चाहिए सुप्रिम कोड में हमने अपील किया कि इसमें एक कोई बड़ी बेंच बनाई जाए एक दो जज का मामला नहीं है क्योंकि ये बहुत सीरियस है तीन-चार साल तो सुप्रिम कोड में सुविकार नहीं किया फिर अंत में जाके मान लिया कि अच्छा ठीक है इसके लिए कॉंसिटूशनल बेंच बनाई जाए बारत देश के थोड़े दिन पहले तक चीफ जस्टिस रहे स्टी आरसी लावुटी ने अपनी अध्यक्षता में साथ जजों की एक कॉंसिटूशनल बेंच बनाई और 2004 में मुगदमे की सुनवाई शुरू हुई जो 2005 सितंबर में पूरी हो गई सुनवाई के समय यही कुतरक हमारे सामने आए ठीक यही कुतरक जो कभी शरत पवार के मुँझे मैंने सुने जो कभी भारत के पढ़े लिखे लोगों के मुझे मैंने सुने और जो कभी भारत के बूदपूर प्रधानमत्तुरी नहरुजी के द्वारा कहे गए सारे के सारे कुतर्क एकी जैसे वही कसाईयों के द्वारा सुप्रीम कोट में कहा गया सबसे पहला कुतर्क कि भारत की गाय को जब बूढ़ा हो जाता है मनि बूढ़ी हो जाती है तो बचाने में कोई लाब नहीं है उसको कतल करके बेचना ही लाब करी है और हम भारत की अर्फेवस्था को मजबूत बना रहे हैं क्योंकि गाय का मास एक्सपोर्ट करें दूसरा कुतरक गाय के चारे की बहुत कमी है पूरे भारत में तो भूकी मरे उससे अच्छा ये है कि हम उसका कतल करें तो कम से कम मास तो भी के वोकी मरे तो वो किसी काम की नहीं है तीसरा कुतरक की भारत में लोगों को रहने के लिए जमीन नहीं है गाय को कहा रखे चौथा कुतरक इसने विदेशी मुद्रा मिलती है और सबसे खतरना कुतरक कसाईयों की तरफ से जो पिया गया वो ये कि हमारे धर्म में लिखा हुआ है कि हम गाय की हत्या करें इस इस अवर रिलीजियस राइट कसाईयों कौन है आप जानते हैं कि पुरेशी समाज है इस देश में जो सबसे ज़्यादा जानवरों का कतल करता है उनकी तरफ से ये कुतरक सुप्रीम कोर्ट में आए हमने उनके एक एक कुतरक का तर्क पूर्वत जवाब दिया बिना गुस्ता हुए बिना अपना पेशन्स खोए हुए उनका पहला कुतरक आया कि गाए का मास बेजते हैं तो आमंदनी होती है देश को तो हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने पूरे फैट्स और फिगर रखे वो ये कि एक गाए को जब काट देते हैं कतल कर देते हैं तो उसके शरीर से कितना मास निकलता है कितना खून निकलता है कितनी हड़िया निकलती है एक गाए का साधरन जो बजन होता है वो तीन से साड़े तीन कुंटल होता है स्वस्त गाए का इसको हम काटें, तो उसके शरीर में से मात्र 70 किलो मास निकलता है, एक किलो गाय का मास जो भारत से एक्सपोर्ट होता है, उसकी कीमत है लगबग 50 रुपए, तो 70 किलो मास निकला 50 रुपए किलो से जोड़ो 3500 रुपए का, खून जो निकलता है वो 25 रुपए का, खून के भाव से वो लगबग 50 रुपए का, हड्डिया निकलती हैं वो भी 30-35 किलो, उनका हिसाब जोड़ा, तो लगबग 1000 रुपए का वो, तो कुल मिलाकर एक गाए को कतल करें और हम उसको एक्सपोर्ट कर दें पूरा का, पूरा कतल करके, खून को भी, मास को भी, हड्डियों को भी, तो सरकार को या कतल करके बेचने वाले को किसी भी इस्तिती में 7000 रुपए से जादा नहीं मिलता, फिर हमने कोड के सामने दूसरी बात कहीं कि यही गाए को अगर कतल नहीं किया जाए तो क्या मिलता है, हमने कतल किया तो 7000 मिलेगा, और अगर हम कतल ना करें, इसको जिन्दा रखें, तो कितना मिलेगा, तो उसका कैलकुलेशन है, एक गाए दिन में लगबग 10 किलो शेंड देती है, गोबर, अगर स्वस्त है तो, और एक गाए दिन में धाई से 3 लीटर मूत्र देती है, अगर स्वस्त है तो, गाए के एक किलो शेंड से 33 किलो खाद बनती है, फर्टिलाइजर, जिसको और्गेनिक फर्टिलाइजर कहते है, 33 किलो, एक किलो शेंड से, नियाए दिश ने पूझा, how is it possible, तो हमने का, आप हमको समय दीजे, और इस पेस दीजे, हम आपको यहीं सिद्ध करके बताते हैं, उनका यस, ठीक है, तो हमने उनको पूरा करके दिखाया, और सिर्फ करके ही नहीं दिखाया, उनको हमने कहा कि अगर आपको पर्मिशन हो, प्रोटोकॉल के खिलाफ यह न जाता हो, तो आप चलिए हमारे साथ, हम आपको दिखाते हैं, कहां कहां किन किन खेतों में, हम एक कि गाय के शें से 33 किलो खत बना रहे हैं, मेरे अपनी गाओं में मैं बनाता हूं, मेरे आई बाबा दोनों शेत करी हैं, शेती करते हैं, मेरे घर में पंदरे साल से गाय के शें से ही शेती करता हूं, एक किलो शें है, तो 33 किलो खत बनता है बड़े आराम से, और एक किलो खत का अंतरराश्तिय बाजार में जो भाव है वो 6 रुपए है तो 33 किलो का लगबग 800 रुपए 800 रुपए एक दिन में गाए के शेंड से मिलता है एक दिन में और गाए का शेंड में कोई संडे नहीं होता weekly off नहीं होता हर दिन मिलता है तो साल में कितना अठारे सो में 365 का गुणा कर ले ये तो हुआ शेंड एक साल का और एक गाए की सामान में उमर 20 साल है और वो जीवन के अंतियुम दिन तक शेंड देती है तो अठारे सो गुणा 365 गुणा 20 और ये केरिकुलेशन लगवग लाख रुपए के उपर गया दोग के आसपास आ तो मैंने कला इतना तो मिला सॉरी., चालीस लाख के आसपास आता है तो चालीस लाख रुपए तो मिल जाएगा शेंड इसे अब आया मूत्र, रोज का 2 सवा 2 लीटर, और उस मूत्र से 48 आउशदियां बनती हैं, डायबेटीस की आउशदियां बनती हैं, अर्थराइटिस, ब्रॉंकाइटिस, ब्रॉंकियलिमॉनिया, ट्यूबर्कुलोसिस, उस्कियो माइलाइटिस, उस्कियो पॉरोसिस, ऐसे 48 में कीमत लगभग 500 रुपए, इस समय, भारत की बजार, अंतराज की बजार में तो उससे भी जादा, आपको मालूमें, अमेरिका में गोमूत्र पेटेंट है, और अमेरिकन गवर्मेंट भारत की गाय का मूत्र इंपोर्ट करती है हर साथ, कैंसर की मेडिसिन बनाते हैं उस फील्टर गाय का मूत्र बारे सो, तेरे सो रुपए के आशपास बैटता है, तो रोज का 3,000 रुपए का मूत्र और एक साल का 3,000, 365 और 20 साल का 3,365, 20 इतना तो गाय का मूत्र और गोबर हो गया, फिर इसी गाय के शोंद से गोबर मैंसे एक गैस निकलती है जिसको मीथेन कद पर लिए अगर उपियान वही गैस ہے जिससे आप अपनी रसोई घर का भौजं बना सकते हैं और जरुरत पड़ए तो अपनी गाड़ी चला सकते हैं चार पई की जैसे लपी जी कैस से गाड़ी जल्ता है, वैसे मीधेन गाड़ी चल्ता है, तो वन ने आएदिश को विश्वास नहीं हुआ, तो हम ने कहा आप अगर पर्मीशन दो, तो आपकी कार में हम मीधेन गैस का सिलिंडर लगवा देते, आप चलाके देखो, उनों का यस, हम ने लगवाया, उनकी कार में मीधेन ग आता है मात्र पचास से साथ पैसे किलो मीटर और डीजल से चलाओ तो आता है चार रोपए किलो मीटर और मीतियन गैस से गाड़ी चले तो उसमें से धुआ बिल्कुल नहीं निकलता है और डीजल से चले तो दुआ ही धुआ निकलता है और मीतियन गैस की गाड़ी में शोर ब करें तो साल में कितनी मीथेंगा ऐसी गाय से मिलती है वो सब कैलकुलेशन और 20 साल में कितनी मिलेगी और भारत में इस समय 17 करूर गाये हैं सबका गोबर एक साथ इकठा करें और उसका ही इस्तेमाल करें तो एक लाख 32,000 करूर रुपई की बचत इस देश को होती है बिना डी तो नियाए दीश में मान लिए आए कि गाय की हत्या करने से ज़्यादा उसको बचाना आर्थिक रूप से महत्तुपों है जब कोर्ट की ओपीनियन आई तो ये कसाई लोग भड़क गए उनको लगा कि अपकेस उनके हाथ से बया क्योंकि उन्होंने हिसाब जोड़के दिय जा था कि हम कतल करते हैं तो एक गाय से साथ अजार की इंकम यहां हमने सित्व कर दिया कि उसको जिन्दा रख लो तो लाख मर उपए की इंकम फिर उन्होंने एक ट्रंप आर्ट चला कसाई लोग उन्होंने कहा कि ये हमारा धार्मी का अधिकार है कि हम गाय का कतल करें इस धार्मी का अधिकार है तो जरा इतिहास में पता करो कि जितने भी मुस्लिम राजा हुए किस-किस ने अपने इस धार्मी का अधिकार का उप्योग किया तो कुर्ट ने का ठीक है एक कमिशन बनाओ, हिस्टोरियन्स को बुलाओ और जितने मुस्लिम राजा भारत में हुए सब की हिस्ट्री निकालो, डॉकुमेंट्स निकालो और किस-किस मुस्लिम राजा ने धार्मिक अधिकार का उप्योग किया गाय के कतल के हूप में पुराने डॉकुमेंट्स जब निकाले गए तो पता चला कि भारत में जितने भी मुस्लिम राजा हुए उन मेंसे एक ने भी गाय का कतल किया नहीं उल्टे कई मुस्लिम राजाओं ने गाय का कतल रोकने के लिए कानून बनाए उन में से एक नाम बता देता हूँ बावर बावर ने अपनी पुस्तक जिसका नाम है बावर नामा उसमें लिखवाया है कि मेरे मरने के बाद भी गाय का कतल का कानून जारी रहना चाहिए माने गाय का कतल नहीं होना चाहिए तो बावर ने तो ये कानून बनाया हुमाईों ने भी उसी कानून का पालन किया क्योंकि बावर उसका बाप था और हुमाईों के बाद जितने मुगल बाश्या थे सब ने इसका पालन किया including औरंग जियर फिर दक्षिन भारत में एक बड़ा हाथ काट देगा सिक्षा के रूप में दंड के जम्मु कश्मीर में जितने मुस्लिम राजा हुए सब ने कानून बनाए गाई की हत्या कोई करेगा तो उसको मृत्यु दंड तो ये सब जब दस्तावेज कोट के सामने आए तो हमने कोट को का कि आप जब बताईए कि अगर इसलाम में गाई को कतल करना धार्मिक अधिकार होता तो बावर तो कट्टर इसलामिक था पांच वक्त की नमाज पड़ता था हुमायू भी था जहांगीर भी था औरंग जिव तो सबसे ज़्यादा कट्टर था तो इन्होंने क्यों नहीं गाई का कतल करवाया और क्यों गाई का कतल रोकने के कानून बनवाए क्यों हैदर अली ने कानून बनाया कि गाई का कतल करेगा तो हाथ काट देंगे उसका क्यों टीपू सुल्टान ने उसका अमिन का पालिंग किया तो हमने कोड़ से कहा कि आप अगर हम यह इदाज़त दें तो हम कुरान शरीफ, अधीस जितनी भी पुस्तके हैं वो पेश करते हैं और उनमें से कहां लिखा है गाय को कतल करो यह हम जानना चाहते है और आपको पता चलेगा कि इसलाम की खुई भी धार में एक फुस्तक में नहीं लिखा है कि गाय का कतल करो अधीस में तो लिखा हुआ है कि गाय की रख्षा करो क्योंकि वो तुमारी रख्षा करती है पेगंबर मु Colonel शाय बहुत है इसमियू उस पर दिया करें एक जगे तो ये लिखाये कि गाई का गृतन करोगे तो दो जख में भी जमीन नहीं मिले गी भाने जहनु में भी जमीन नहीं नहीं तो फिर हमने कहा कि अगर मुहमOOD साभ ये कहते हैं कुरान ये कहती है, हदीस ये कहती है तो फिर ये गाय का कतल करना धार्मे का अधिकार कभी से हुआ भारत में इनको पूछो जरक कसाई में तो वो बौखला गए हमने का अगर मक्का मदीना में कोई किताब हो तो ले आओ उसमें भी देख लेते कौट ने उनको एक महीने की पर्मिशन दिया कि आप एक महीने में ऐसा कोई दस्तावेज लाके दे दो जिससे ये पता चलता हो कि गाय का कतल करना इसलाम का मूल अधिकार है मान लेगे एक महीने तब भी कोई दस्तावेज नहीं मिला तो कोट ने कहा कि अब हम ज्यादा समय नहीं दे सकते और पिछले साल 26 सितंबर सन 2005 को सुप्रीम कोट ने जज्ज्मेंट सुना दिया वो जज्ज्मेंट की कॉपी मेरे पास है अगर आप में से किसी को इंट्रेस्ट हो तो इसकी पोटो कॉपी ले सकते और अगर आपके पास इंटरनेट की फैसिलेटी हो तो www.supremecourtcaselaw.com ये वेबसाइट एड्रेस है सुप्रीम कोट का उस पर से इसको डाउन डोड कर सकते ये 26 पन्ने का जज्ज्मेंट है और भारत के सुप्रीम कोट के इतिहास का सबसे इतिहासिक जज्में और उस मंगल पांडे ने इतिहास बना दिया वो फांसी पर चड़ गया लेकिन अपने मूँ से गाई की चेवी के कार्तूस उसने नहीं खोले और जिस अंग्रेज अधिकारी ने उसको मजबूर किया उसको गोली मार दे से मंगल पांडे तो हमने कहा था यह बार कि भारत की आज़ादी का इतिहास शुरू होता है गायकी रख्षा से इसलिए गायकी रख्षा उतनी ही महतिपून है जितनी हमारी आज़ादी और आज़ादी का जब आंदोलन हुा तो आपको सुनकर आश्कर होगा कि भारत में 1857 के बाद जब मंगल पांडे को फासी हो गई तो गाओं गाओं में गोरक्षा के लिए लोगों ने समीतियां बनाई और उन समीतियों ने आजादी का अंदोलंग लड़ा गोरक्षा समीतियों ने आजादी की लड़ाई लड़ी और 1857 में इस देश में साथ लाख बत्ती सजार गाओं थे ऐसा कोई गाओं नहीं बचा जहां गोरक्षा समीति ना बनी हो और ऐसी कोई समीति नहीं थी जिसमें कम से कम ग्यारे सदस्य ना हो और मज़े की बात यह थी कि इन समीतियों में हिंदु भी और मुसलमान भी दोनों जहन भी सिख भी पारिसी भी बॉदु भी सब इसमें थे कारण क्या है? कारण ये है कि बारत के ज्यारातर मुसल्मान कनवर्टेड हैं, हिंदू ही थे, तल्वार की जोर पर या किसी लालच में आकर मुसल्मान बने तो संसकार उनके अभी तक नहीं गए और ये आपको अगर देखना हो तो आप आईए, मैं आपको दिखाता हूँ गुजरात में कच्छ नाम का एक जिला है, कच्छ जिले में सभी मुसल्मान गाएं पालते हैं एक नहीं कच्छ के दस्यों गाओं में क्योंकि मैंने कच्छ में चार महिने रहकर देखा है मैं उनसे पूछता था, आप गाए क्यों पालते हैं तो उनका दूद के लिए हमको दूद चाहिए, तूप चाहिए, घी चाहिए गाए के दूद से मिठाई बनाके हमारा रोजगार चलता, इसलिए गाए पालते हैं और ये सिर्फ कच्छ में ही नहीं होता है, राजिस्तान में आप आईए, बीकाने, जैसलमेर, जोदपुर, बाड़मेर, ये सभी जिलों में जितने भी मुसल्मान हैं वो गाए पालते हैं और जैसलमेर, जोदपुर, बीकानेर, बाड़मेर के इलाके में राठ जाती के एक भी मुसल्मान का घर ऐसा नहीं है जहां गाए नहीं हर जगे गाए आप हर्याणा में आईए, हर्याणा में मेवात नाम का एक इलाका है, जो राजिस्थान से लगा हुआ है, दिल्ली के नस्दिक, सभी मेवाती मुसल्मानों के घर में गाए हैं, वो भी गाए पालते हैं तो भारत के आजादी के आंदोलन में जो गोरक्षा आंदोलन चला, उसमें मुसल्मान भी शामिल थे तो उसका इतिहास यह है कि वो भी गाए पालते हैं वर्षों से, उनको भी दूप चाहिए, घी चाहिए और हिंदू तो इसलिए पालते हैं कि उनको मोक्षु मिलेगा जैन, इसाई, पार्सी, बहुत जित्पे भी हिंदुस्तानी हैं लगबख सभी गाए पालते रहें तो आजादी के आंदोलन में गोरक्षा के काम में हिंदू-मुसल्मान सब एक साथ मिलके लड़ रहे थे और ये आंदोलन इतना ताकतवर हो गया था कि सन 1894 में अंग्रेजों की रानी ने भारत के वोईसराय को एक पत्र लिखा बारत का उस समय वुइस आये था उसका नाम था लेंज डाउन और उसका जो नीचे का अधिकारी था लेंज डाउन के नीचे दोनों को पत्र लिखा राने और पत्र में लिखा कि देखिए भारत में धीरे धीरे गोरक्षा आंदोलन इतना तीफ्र हो गया है कि हम अंग्रेजों को अब भारत में रहना मुश्किल है क्यों? तो पत्र में वो लिख रही है कि साड़े तीन सो कतल खाने हमने भारत में शुरू किये हैं जिसमें साल में लगवग पचास अजार गाय कटती है वो सब गाय का मास हमारे अंग्रेज सेनिक खाते हैं भारत वासियों को ये पसंद नहीं आता है और उनका विद्रो और आक्रोश इतना तेज है कि हिंदू और मुसल्मान सब मिलकर हमारे खिलाफ हैं फिर आगे लिख रही है कि मैं आपको आदेश देती हूँ कि आप जल्दी से इस आंदोलन को खतम करने के लिए कुछ करिए नहीं तो अंग्रीजों को भारत से भागना पड़ेगा फिर अंत में वो सुझाओ दे रही है पत्र में कि मेरा एक सुझाओ है अगर आप करें तो बहुत अच्छा वो सुझाओ ये है कि जितने कतल खाने अंग्रीजों की सरकार चलाती है भारत میں उन सभी कतल खानों में मुसल्मानों की भर्ती कराईए और हिंदूओं को बताईए कि गाए मुसल्मान काटते है। और उसके बाद पत्र उसने खतम किया है। लैंस डाउन के पास जब ये पत्र आया तो उसका जो नीचे का अधिकारी था उसका नाम था डलहुजी उसने डलहुजी को पत्र रिखाया, दोनों ने मिलकर कहा कि हाँ हम कोई ऐसा कोशुश करें तो जितने अंग्रेज कतल खाने चलते थे, उन सब में मुसल्मानों की जबर्जस्ती भर्ती की गई और अखवारों में खबर छपाई गई, कि देखो गाय मुसल्मान काट रहे हैं परिणाम क्या हुआ? परिणाम ये हुआ कि जो हिंदू और मुसल्मान मिलकर गाय बचा रहे थे उन्होंने एक दूसरे को काटना शुरू कर दिया और सबसे बड़ा सामप्रदाइक दंगा इस हिंदूस्तान में अठारे सो पंचानवे में हुआ और उसके बाद आग लग गई पूरे देश्ट और ये आग इतनी जवरजस्त फैली कि सन 1905 में अंग्रेजों ने हिंदू और मुसल्मान के आधार पर बंगाल का बटवारा कर दिया पूर्वी बंगाल मुसल्मानों को पश्चमी बंगाल हिंदों को और उस समय तक अंग्रीजों का वाइसराय आ गया था उसका नाम था करजन करजन ने डिवीजन ऑफ बंगाले पनाम का इन कानून बनाया बंगाल के दो टुक्ड़े कर दे करजन को एक चुट़्ी आई ब्रिटिश पार्लेमेंट से उसके जवाब में उसने कहा कि मैंने भारत में बटवारे का बीज बो दिया है एक दिन यही बीज व्रक्ष बनेगा और भारत देश के दो टुक्रे करेगा माने 1947 में भारत का जो बटवारा हुआ उसका बीज 1905 में बंगाल के बटवारे में ही बो दिया गया और अंग्रेज अपनी रणनीती में कामियाब हो गया उनकी रणनीती क्या थी बाटो और राज करो डिवाइट एंप्रूल हिंदुों को मुसल्मानों से लड़ाओ बिलता रहा और उसका अंति ये है कि आज तक वही खेल हो रहा है मैंने इस हिंदुस्तान में बहुत सारे मुसलिम परिवारों में जाकर ये जानने की कोशिश की है कि कितने मुसलिम परिवार हैं जो रोजगाए का मास खाते हैं तो पता चला कि भारत में एक टका भी मुसल्मान नहीं है जो रोजगाय का मास्का थे वो ये कहते हैं कि साल में दो या तीन बार खाते हैं लेकिन अगर आपको बहुत खराब लगता है तो हम बंद कर सकते हैं इसमें कोई तखीफ थी बात नहीं है वो खुट कहते हैं और इस मिशह पर मैंने हैदराबाद में जो सबसे बड़ी मस्जित है उसके मौलाना से बात की है लखनौ में मौलाना वहीदुद्दीन से बात की है दिल्ली में बात की है सभी मौलाना उलेमा तयार हैं कि अगर हिंदू समाज हमारे साथ बैठे तो हम गाय कि कतल के प्रश्ण को हल करना चाहते हैं और इस बार आप जानते हैं कि ईद पर जो मुसल्मानों की सबसे बड़ी संस्ता है बरे लिए उन्होंने नोटिस जारी किया था कि कतल ना किया जाए हिंदूओं की भावना को ठेस पहुंशते है इसके लिए राश्वी स्वें सिव गाए का कितल वो इद पर बकरी उपर तो यह प्रशन हल हो सकता है समाज के इससतर पर हिंदू मुसल्मानों के इससतर पर हलो सकता है यह सब ने सुप्रीम कोर्ट में कहीं मैंयरे का आप अगर strawberries को म они हैं तो समाज भी हएल कर लेगा ने माल लिया कि सामाजिक रूफ से गाय क कि रक्षा होना बहुत आवश्चत है क्योंकि हित्तु बुसल्मान की दोस्ती भी इससे बढ़ती है फिर तीसरी हमने कहा कि ये संस्कृति के लिए बहुत आवश्चत है कि गाये बचे क्योंकि भारतिय संस्कृति का जो केंद्र है देखिए संस्कृति और सब्विता किसी भी देश की आत्मा होती है संस्कृति और सब्विता में बहुत थोड़ा सा अंतर होता है वो अंतर क्या होता है मैं एक छोटे से उधारेंश से समझाता हूं और आप हमेशा याद रखें इसको संस्कृति क्या है सब्विता क्या अगर यहां मंच पर मैं आपको एक कोई ऐसी महिला को पेश करूँ जो मराठी स्टाइल की साड़ी पहने हुए हो तो आप तुरंग देखके पहंचान लेंगे कि ये मराठी है अगर कोई एक महिला ऐसी आए जो बंगाली स्टाइल की साड़ी पहने हुए हो साड़ी बांधने का जो स्काइल है वो संस्कृति है और साड़ी जो है वो सब्विता है। साड़ी वो बांधने के जो अलग-अलग तरीके हैं उसी को संस्कृति कहते हैं। और जो एक कीज कॉमन है सब में वो साड़ी है उसको सब्विता कहते हैं। तो भारतिय सब्विता और संस्कृति के केंद्र में गाय है क्यों हर सब्विता के केंद्र में अर्थ व्यवस्था होती है और हर अर्थ व्यवस्था को चलाने के एक तरीके से संस्कृति निरूपित होती है हमारे भारत में एक बड़े महान व्यक्ति हो गए, उनका नाम था चानक के चानक की ने एक सूत्र दिया है, बहुत सुंदर है द्र्म सिमूलम अर्थम, मर्थसिमूलम कामं धर्म का मूल जो है वो अर्थ है और अर्थ का मूल जो है वो कारे है अगर धर्म टिकाना है तो अर्थ को मजबूत बनाना आवश्यक है मने जो देश में आर्थिक व्यवस्था मजबूत नहीं होगी वहाँ धर्म नहीं टिकता धर्मस्यमूलम अर्थम अर्थस्यमूलम कामम और उन्होंने ये परिभाशा किसलिए दी? धर्म अर्थ काममोक्ष जो हमारी संस्कृती के केंद्र है उसको समझाने के लिए ये उन्होंने परिभाशा लएगी तो भारत में अर्थ व्यवस्था कहां से चलती है? धर्म चलाना हो तो अर्थ व्यवस्था मजबूत होनी चाहिए अर्थ व्यवस्था मजबूत तभी होगी जब भारत की शेती और शेतकरी मजबूत हो क्योंकि हमारी अर्थ व्यवस्था का 77 प्रतिशत हिस्सा शेती से जुड़ा हुआ है और शेती की सबसे जादा मजबूती गाय के शेन और गोमूतर से जुड़ी हुई है यूरिया डियेपी तो छेपक के रूप में आया, यूरिया डियेपी हमारी शेती का आधार नहीं है, कभी भी नहीं रहा, ये तो पिछले 40 साल में आया, और 40 साल में जिन लोगों ने इसको लाया, उनसे भी मैंने बाते की, ये बड़े-बड़े जो क्रशी विद्या पीट ख वाओं गाओं में बजाया कि यूरिया वापरो, डियेपी वापरो लाया तो सरकार ने, सरकार ने क्यों लाया, तो कहते हैं कि यूरिया डियेपी बेचने वाली कंपनिया ही राजनेतिक पार्टियों को सबसे ज़्यादा डोनेशन देती है, राजनेतिक पार्टियों को नीचान॥ करें दिए, जो ही बो रहा ही." हर एक प्रॉफेसर कहता है। यूरिया भापरो डी अपई वापरो और मजे की बात है कि वो प्रोफेसर इपने शेत में नहीं वापरताँ घए। कोई शेतकरी आएगा उसको बताएगा यूरिया डालो डिये पीडा हमारे भारत देश में ग्रीन रिवल्यूशन के जो जनक माने जाते हैं न है मैं स्वामी नातन उनका घर में देखने गया एक बार तो उनके खेत में आज तक यूरिया नहीं डाला लेकिन सब को पूरे कि चेम खाता था इस लिए जो सरकार के वही कहता कर अब ही में रिणी डायर होगा हूं तो अपना वु कहता हूं जो सच है में और आपको महिती है कि IMS स्वामी नातन इस समय महाराश्ट सरकार की और गेनिक फार्मिंग कमेटी के चेर मेहन है। और गेनिक फार्मिंग कमेटी के इंद्रिय शेती करने वाला जो कमीशन है उसके चेर मेहन है। Z तो आप बोलेंगे जी यूरिया से तो भोजन बनता है. बोजन तो पीक को चाहिए, पौधे को चाहिए, पौधे का बोजन यूरिया से नहीं बनता है, पौधे का बोजन सूरिके प्रकाश से बनता है, विज्ञान की एक क्रिया है, फोटो सिंथेसिस, प्रकाश अंशलेशन की क्रिया है, उसमें हर पौधा सूरिके प्रकाश को लेता है और भोजन तो पौधा सूरी के प्रकाश से बनाता है और सामन रूप से शेतकरी जब यूरिया डालते हैं तो वो कब डालते हैं पेरनी होती है फिर उसके बाद भी जरालते हैं अंकुरन होने के 20 दिन के बाद यूरिया डालते हैं और विज्ञान का नियम यह है कि प कार पड़ा रहता फिर ये करता क्या है यूरिया ये यूरिया शेप की माटी में जब जाता है तो छोटे-छोटे जो कीट होते हैं जंतु होते हैं माइक्रोब्स जिनको कहते हैं उनको मार डालता है हाँ आप कभी यूरिया का प्रयोग करिए क्या हमारे खेट की मिट्टी में जो छोटे-छोटे जीव होते हैं, उन में से कुछ तो आग से दिखते हैं, कुछ नहीं दिखते हैं, जो आग से दिखते हैं, उसमें से एक है गांडुल, अर्थवॉग, उसको पकड़िए और उसके उपर यूरिया डालिए, तीन मिनिट में तड़प तड़प के मर जाते है तो जब हम टनों टन यूरिया डालते हैं तो गांडूल मर जाता है और गांडूल जैसे करोड़ों जीग मर जाते हैं उनके मरने के बाद क्या होता है कि मिट्टी में वो डिकंपोज हो जाते हैं और ये भूमिका कुछ इस तरह की है, आपको समझाने के लिए एक उधारन दे रहा हूं, कि अगर आपके घर में कोई व्यक्ति मर जाए, आप उसका अंतिम संसकार मत करिए, जलाइए मत, उसको जमीन में खड़ा कोद के गार दीजे, थोड़े दिन में वो मिट्टी में मिल ज जाड़ लगा दीजे, सबसे जास्की आम का फल उसी जाड़ पे आएगा, ये मैंने खुद करके देखा है, कोई गाय मर जाए, भैस मर जाए, उसको जमीन में खड़ा कोद के गार दीजे, आम का जाड़ लगा दीजे, सामन रूरूप से आम का जाड़ तीन वर्ष के बाद फल देता है, लेकिन गाय को जहां दफन किया है, वहां लगा दीजे तो दो वर्ष में फल देता है, और कम से कम चार हजार आम पहले ही साल में मिल जाएंगा, कैसे हुआ, गाय के शरीर में जो माइक्रो न्यूट्रियंस हैं, टेलशियम हैं, मैगनेशियम हैं, आईरन हैं, स को मिट्टी को मिल जाते हैं, उनकी τाकत पर पीक आता है, तो कई बार शृतकरी को यह भ्रम तो जाता है, कि यूरिया डालने से बहुत पीक आता है, और दूसरी बार डाला, तो मरने के लिए कोई जीत बचा नहीं, तो पीक नहीं आएगा, फिर वह अपना सिर म पीटता है पिर क्या सोचता है मैंने कुछ कम डाला तो अगली बार उससे भी जादा डालता है और डालते डालते हालत वहां पहुंच जाती है कि यूरिया डालते डालते वो खुद मर जाता है आत्मत्या कर लिए ता है यूरिया की मात्रा बढ़ती जाती है और यूरिया का भाव भी बढ़ता जाता है पंद्रे साल पहले 70 रुपए का 50 किलो यूरिया था अब 270 रुपए का 50 किलो पंद्रे साल पहले डियपी 4 रुपए किलो था अब 22 रुपए किलो तो यूरिया डियपी का भाव बढ़ा तो श चक्रवर्थी व्याद भरना है, compound interest, और कभी अतिवरष्टी अनावरष्टी हो गई, तो हाथ में शेतकरी के कुछ नहीं है, तो बैंक वाले आके खड़े हैं कि लाओ पैसा वापस, तो अपनी इज़त बचाने के लिए जहर पीता है और आत्मत्या कर लेता है, हर साल भारत मे आठ सो चपन शेतकरी ने आत्मत्या किया, आंधर में लगवग साड़े साथ सो है, संपूर भारत में शपन हज़ा है, और इस साल भी यही हाल है, तो शेतकरी को आत्मत्या से अगर बाहर निकालना है, और शेती को केंद्र बिंदू मान कर कुछ कराना है, तो उसका वेकी उ क्षेती करने से खर्चा इतना बनता है, एक हेक्टेयर का खर्चा 15 साल पहले मेरे घर में 0.15,000 रुपई आता था, लागत खर्चस, cost of production, आथ वही एक्टेयर का खर्चा 14,000 रुपई यह साल में आता है, एक हेक्टेयर में पहले मुझको 12 कुंटल कापूस आती थी, और 25 तो मुझे लाग होता था अब इस साल एक हेक्टेर में तीन साड़े तीन कुंटल कापोस आई है और भाव उसको सत्तरे सो रुपई कुंटल है मेरे जैसे शेतकरी सिर्फ पीट रहें अपना क्या करें इसलिए हमने सुप्रीम कोर्ट को कहा कि अगर भारत के शेतकरी को आप मत्या के दुश्चक्र से निकालना हो तो एक ही रास्ता है गाय का शेन और गोमूत्र क्योंकि एक किलो शेन है तो 33 किलो खत बनता है और गाय के शेन को उपयोग करें तो एक एकड में आठ कुंटल गाय के शेन को उपयोग करें तो एक एकड में 25 कुंटल गेहूं मिलता है गाय के शेन का उपयोग करें तो एक एकड में रोज लगबख 50-60 किलो भाजी पाला तूटता है गाय काशियन उप्योग करें तो एक एकड़ में 33 कुंटल धान आता है मनें हर चीज पीक जादा लेना हो तो गाय काशियन है क्योंकि गाय के शियन में वो सभी माइक्रो न्यूट्रियंट्स हैं जो भूमी को चाहिए यूरिया डियपी में सिर्फ तीन है नाइटरोजन फॉस्पोरस पुटाश गाय के शियन में सत्रे तो यह बात समझ में आ रही कोड़ को फिर उन्होंने एक्सपर्ट्स को बुलाया एक्सपर्ट्स ने भी कहा कि यही बात तो फिर decision देने में उन्होंने देर टेंग किया और ये decision आ गया अब decision ये कहता है judgment ये है कि गाय का कतल नहीं होना चाहिए और दूसरा judgment का part है कि भारत की सभी राज्यों की सरकार को इसकी जिम्मेदारी लेनी है कि उनके राज्य में गाय का कतल नहीं हो और judgment का तीसरा part है कि भारत का हर नागरिक जिसको सम्मेदान से अधिकार है नागरिकता का अब उसकी जवाबदारी है कि वो गुरक्षा करें और आपको सुनकर आश्यर होगा कि ये पहला judgment है सुप्रिम कोट का जिसमें कोट ने कहा है कि भारत के नागरिक को गाय बचाने की जिम्मेदारी लेनी है सरकार को तो लेनी है नागरिकों को भी लेनी है मानिए आप सब इससे बंधे हुए हैं मैं और आप अब मैं आप से कहने आया है उन्हों ये कि जज्ज्मेंट तो आ गया है आपको गाए बचानी है मुझे भी गाए बचानी है अब ये गाए बचाने का रास्ता क्या है इसके दो रास्ते पहला रास्ता ये है कि आप अपने राज्जी की सरकार पर दबाव डालिए कि जल्दी से गोरक्षा का कानून बनाए और महाराश्ता में लागू करें और एक भी कतल खाने में गाए ना कटे ये जिम्मेदारी अब आपकी है इसके लिए क्या करना है आपके मुक्यमंतरी विलासराओ देश्मुग जी को हजारों की संख्या में पत्र भेजिए, मैमोरिन्णम दीजिए, निवेदन करिए और उनको एक ही बात पूछिए कि आपको भूतपूर होना है कि अभूतपूर अगर आप भूदपूर्व होना चाहते हैं तो गोहत्या चालू रखिए हम आपको भूदपूर बना देते हैं अभी थोड़े दिने और अगर भूदपूर्व होना चाहते हैं तो गोरक्षा का कानून पारित कर दिजें विदान सबाएं और महराष्टु में यह आसानी से होगा क्यों कि महराष्टु को तो विदान सबाएं पारित करने का कुछ जरूरत नहीं है पारित हो चुका है राष्टुपती का सही नहीं हुआ है कानून तो बन गया है जब यहां यूती सरकार थी न शिवसेना बीजेपी थी तब यह कानून बन गया था विदान सबाएं तो पार्स हो गया राष्टुपती के पास कहया नहीं सही के लिए वो पड़ा होगा तो इतना करना है कि मुख्य मंत्री इसको जल्दी से राष्ट राष्टुपती के पास बेज़ दो राष्टुपती तयार है सही करने के लिए क्योंकि हंडेट पर्सेंट वेजिटेरियल है भारत में मुस्लिम राष्टुपती है और सौ टका शाकारी है वो टो तो तयार है सही करने में देर नहीं मुक्खे मंत्री बेज नहीं रहा है कारल क्या है राष्टवादी कॉंग्रेश शरत पवार के टेके से सरकार चल रही और शरत पवार क्या बोला मैं बोला आफको गाय को क्यों बचाना वो तो बेकार है बूड़ी हो गई है तो कतल हो जाना चलिए तो इस समय यहां जो सरकार चल रही है उसमें एक पप्ष गाय का समर्धन नहीं करता तो उनके लिए थोड़ा संकट है लेकिन आप इस संकट को ठीक करिए ठीक यह करिए और अल्गाबाद से कम से कम 10-20,000 पत्र मुख्यमंत्रियों को बिचबाते हैं पता आप सब जानते हैं कोई ज्यादा बताने की आवश्य है और पत्र में सीधे एक ही भाशा में बात करिए कि भूदपूरु होना है या अभूदपूरु आप तैकर क्योंकि जो गाय के कतल का समर्थन करते थे व सबी मुख्यमंत्रियों को हमने भूदपूरु बना दिया है चंद्रवाबू नाइडू देखरें हाई टेक चीफ मिनिस्टर अभी चपन चटकाते हुए हैधराबाद में गुनिता रहता है कोई पानी को भी ने पूचता हुसता है दूसरा एक मुख्यमंत्री हर्याना में ओम प्रकाश्चो टालाग वो भी गुख्या का समर्थन किया वो भी भूदपूरु को है ममता बेनर जी वो हुई ही नहीं है तो भूदपूरु क्या हो भी आज तक मुख्यमंत्री नहीं बनने का भी कोई चांस देखता है तो आपके मुख्यमंत्री को कहिए कि देखे जी भूदपूरु होना है तो बहुत अच्छा अब भूदपूरु होना है तो आपके पास ऑप्षन है आप जल्दी से ये हस्ताक्षर करा लो राश्वकती के पिर वो कहेंगे जी सरकार गिरती है गिर जाने तो दुबारा चुनाओ लड़ो इसी मुद्दे पे तो पूरी अच्छा का कानून बने तो ये तो एक काम हुआ और इसको आप करेंगे सब मिलकर ऐसा मेरी अपेक्षा है आप अगर किसी संस्था में हैं तो संस्था की तरफ से करें व्यक्तिगत रूप से भी करें कोई संस्था के लेटर हेड़ पर हस्ताक्षर के साथ भेजें 100-200-500 हस् लॉइर उठक्स करें जो करशक्ते हैं एकरें दूसरे एक काम इससे भी बढ़ा करना जायदा कि गाए कटती तब है जब वह बाजार में बिक्ती आ है और गाई काटने वाले तो कुरेशी हैं पालने वाले तो सब हिंदू हैं मिलकर उम इस देश के हिंदू Kishes इस बात के ल जिए गाय इसलिए बेचनी पड़ती है जो वो दूद नहीं देती वही कुतर तो उसको समझाना है कि भले दूद नहीं देती मूत्र तो देती है और उसके श्वेन और मूत्र से लाखों रुपई की आमन नहीं है तो क्यों परिशानों दूद के लिए गाय तो मुख्य रूप से श्वेन और मूत्र के लिए पालो दूद तो बोनस है असली तो श्वेन और मूत्र है जो लाखों रुपई की इंकम दे रहा है और हर शेतकरी को ये समझाना है कि तुम तुमारे गाओं की गाय का श्वेन इकठा करो एक गोबर गैस प्लांट करो गैस को सिलिंडर में भरो घर में इस्तेमाल करो तुमारे ट्रैक्टर में लगाओ तुमारी गाडियों में लगाओ तुम्हारी अर्थव्यवस्था तुम्हारे तरीके से चला और डीजल खरीदने की जरूरत नहीं और सब गाहों में यह हो सकता है असमभ इसमें कुछ नहीं बस उनको बताने की जरूरत है और दूसरा शेत करी बांदवां को यह बताने की जरूरत है कि यूरिया डियेपी से जो तुम शेती कर रहे हो ये तुम्हे आत्मत्या में लेके जा रही है तुम अगर जिंदा रहना चाहते हो तो यूरिया डियेपी बंद करके शेल खत्वा परना शुरू करते हैं मैंने मेरी जितनी शक्ती है और छमता है उसकी अनुसार ये प्रचार करना शुरू किया है और इसका अच्छा परिणाम भी है पिछले करीब देड़ दो वर्शों में पचास हजार से जादा शेत करीब आंदवों को मैंने ये समझाया उसका परिणाम ये है कि उनमें से पाँच हजार शेत करीब आंदवों ने शेल खत्वा परना शुरू किया है और वो कहते हैं कि हम पहले से जादा सुखी है क्योंकि वो कहते हैं कि हमारा खर्चा नबबत टका कम हो गया और उत्पन दस से पंदरे टका बढ़के आए तो दोनों ही इस तरह पर उनको लाव है अब ये बात तेजी से गाउं गाउं फैलाने की ज़रूरत लाव होता है तो फिर गुनगान शुरू करते हैं ओ गाए माता है बहुत अच्छी है हमारी आई कहती थी आई की आई भी कहती थी हमने तो बच्च्पन में बहुत पूजा किया है वो सब अच्छी अच्छी बाते कहना शुरू करते हैं क्योंकि लाव मिलता है थोड़ा आदमी हो गया है स्वार्थी शेहर का तो जादा हो गया है जब तक लाप में मिलता तक तक किसी का बखान बिने करता। तो प्र गाह का बखान करता है, तो फिर कुटर्ख नहीं करता। तो फिर आपकी रास्ते का अवरोध नहीं बंता। तो आप उसकी डायबीटीज छीक करते जाओ। इलाज मने ने किसी स्जाओ रात में 25 बात नहीं करता है एलोपेधिवाला कहता है कि diabetes can be controlled but cannot be cured वो कहते हैं कि control थो होती है cure नहीं होती लेकिन गाय के मूत्र में control कुछ नहीं होता क्यों ही होता है आप पुछोगे जी क्या है ऐसा उसमें गाय के मूत्र में वो chemical हैं जो आपके शरीर के insulin की मात्रा को बढ़ाते हैं insulin को activate करते हैं pancreas को activate करते हैं वो गुम मूत्र में हैं और बगवान का दिया हुआ है तो इसलिए ये फटा है और मैंने तो diabetes बोला इसलिए क्योंकि बहुत लोग पीड़े थे ऐसा कोई भी रोप मिले आपको अस्थमा है अस्थमा उनको बोलो कि गाय का मूत्र रुपियो सबेरे 25 मिलिग्राम और पीछे से एक घंटे बाद दाल चीनी का powder गरम पानी के साथ ल गाय का मूत्र रुपियो सबेरे 25 मिलिग्राम और एक घंटे के बाद कपूर खालो केले में डाले केला है ना केले को छीलो बीच में कपूर डालो और केला खा जो तो मुश्किल से पंदर 20 दिन लगता है मूड़ गाय का तूप मिला बीमारी है खून नहीं बनता तो उनसे क कि गाय का मूत्र फियो सबेरे सबेरे और रात को गाय के दूद में गाय का तूप मिला ते पियो तो खूब खून बनेगा हीमो ग्लोबिन बहुत तेजी से बड़ेगा फिर कोई कहला मुझे नीन नहीं आती रात को तो उससे कहो कि गाय का मूत्र प्यो और मैथी दाने का पानी दोनों से बहुत अच्छे नीद आती फिर वो ही कहेगा कि मुझे बहुत खराब खुजली हो गई है, ताद हो गया है, खाज हो गई है एगउओ वोया सुराइसिस हो गया उसको कहो कि गाय के मूत्र की मालिश परो और सभेरे मैथी दाने का पानी पियो मैथी दानी के पारी बाणी के साथ कड़ू को पान का पानी पिई लो तो और जल्दी छीक हो ऐसे कोई पीमारी नहीं नहीं होती इफ पैसे कसी से तोलो गो मुट क्थे नाचाल को हूं कीरूब अदूबत का में जो हमारे लिए और भुसर दिया द्यान रखना श्वेंपाक हर और गाय का मूत है, क्योंकि मैंने जोगुज बोला, महती बोला, दाल चीनी बोला, फड़त बोला, ये सब स्वाइम पाक गर में, स्वाइम पाक गर में 140 होशद है, उनका गो मुतर के साथ बहुत अच्छा कॉंबिनेशन, एक खराब बीमारी होती है, जिसको जॉन्डिस ते कामला, इसका सबसे अच्छा है, गाय का मूत रुपियो, सवेरे, और एक दिर घंटे के बाद, चूने का पानी दही में मिला के खाओ, तो जो जॉन्डिस को ऐलोपेथी के डॉक्टर एक महीने में ठीक करते हैं, वो आट-दस दिन में ठीक होती है, लिवर सिरोसिस, जॉन् पीओ, और खाना खाने के बाद पानी पीना बंद कर दो, तो खराब से खराब गयस्ट्राइटिस ठीक होती है, कोई ऐसी बीमारी नहीं जो ठीक नहीं होती, एक सबसे खराब बीमारी पूरी दुनिया में है, गैंगरीन और ऑस्टियो माइलाइटिस, गैंगरीन में आप ज बाजार में एक फूल आता है जिसको हम गैन्दे का फूल कहते हैं मेरी गोल्ड, बॉटनिकली कहते हैं केलेंडूला, मराथी पे कहते हैं जहन्डू का फूल, यह जो जहन्डू का फूल है अदबुत है, इसकी चट्टी बना गोमूत्र में और वो चट्टी को गैंग्रीन जह आपकी एक बहुत गंबीर बीमारी है, उसका नाम है रेटिनल डिटेच्मेंट, जिसमें एलोपेथी के डॉक्टर ऑपरेशन करने से भी दरते हैं क्योंकि गारंटी नहीं है कि रोशनी आएगी, लेकिन रेटिनल डिटेच्मेंट में सिर्फ इतना कि गाये के मूत्र को दो तो सामा में रूप से क्या होता है, गर्भावस्ता पूरी होने के बाद बच्चा हो जाता है, उसके बाद गर्भाशा की तकलिफ होती है, गर्भाशा है डिस्प्लेस हो जाता है, अपने इस्थान से अलग, अब डॉक्टर्स के पास उसका इलाज नहीं है, ज्यादा तर ड बोलो कि मैथी के लड़ू बना के खाए। हाँ, गर्मावस्ता पूरियोंने के बाद बच्चा हो जा गया, तो फिर मैथी के लड़ू गुड़ के साथ बना के खाए, उसको थोड़ा मुमूत रुपी है, तो गर्माश्य अपने इस्थान के वापस आ जाए। और किसी आई को गर्वावस्ता अगर प्रारप होई है तो उसको बोलो कि रात को एक गिलास गाय का दूद तूप मिला के पिए गाय का, और सविरे गाय के दूद का दही बना कर केले के साथ खाए, तो कभी भी जीवन ने सिजेरियन की जरूरत नहीं पड़े, बिना सिजेरिय मैं इसलिए बता रहा हूँ कि शहर के लोगों में जो कुतर्क गुज गुज गया है, ये दूर करने में बहुत मदद है, फिर कुछ लोग कहते हैं, राजी वही जब तक आप बोलते हैं, तब तक तो याद रहता है, दो गंटे बात सब बूली जाते हैं, क्या करें, तो उस एक और पुस्तक बनाई है, कि गाय मूतर के साथ में बार बार बूल रहा थे मैं थी दाना कभी, दान चीनी कभी, हड़त, इसकी एक पुस्तक अलग से बनाई है, स्वदेशी चिकित्सा, सौंदरी चिकित्सा, मने इस्किन पिसीज जिपनी हो जाती है, एक पुस्तक मैंने आई है कि गोमूतर और स्वदेशी चिकत्सा स्वदेशी चिकित्सा स्वख़न कर सकता है, डॉक्तर के पीछे ज्यादा गूमने की जरूरत नहीं, और आजकल मेरी आपसे एक विनम्बर प्रार्थना है, कि आप बीमारी से नहीं डॉक्टर से बचो, बीमारी खराब नहीं, डॉक्टर तक्लीफ देते हैं कभी आप कभी ब्लड प्रशर चेक पर आवा तो कहेंगे जी हाई है और तुरंद बोलेंगे आप कभी भी मर समते हैं तो क्या करो ओपरेशन करें कौन सा ओपरेशन एंजियो प्लास्टिक तो आप पूछोगे दॉक्टर दो तीन दिन का समय तो देदो आजाओ बैट खाली पड़ा तुमारे लिए इतना बड़ा हॉस्पीटल बांगा इसमें एसी भी लगाए और इसमें टीवी भी लगाए दिखाएगा देखो यहां 70% ब्लॉके जाए यहां 80% है यहां 90% है डर गया अब क्या तुरंत ओपरेशन करा हो तो जो ओपरेशन करता है ओपरेशन में क्या है एंजियो प्लास्टिक ओपरेशन में एक इस्टंट डालते है इस्प्रिक है तो तीन रुपए 80 पैसे की बनती है और भी एक लाख रुपए बन जाता है तो क्योंकि डॉक्टर का कमीशन है कंपनी का कमीशन है एजेंट का कमीशन है अब भुष्पिल के आती है कि यह जो इस्टंट है यह च्छे माईने में बेकार हो जाए तो क्योंकि हिरदय की जिस नलीम है रुकावट को हटाने के ल अब मैं आपको एक सची घटना सुनाता हूं अभी थोड़े दिन पहले मेरा एक दोस्त है और इंडिया इंसुटर ऑफ मेनिकल साइंस इस डिली में सर्जन है डेली एंजियो प्लास्की के आर्ट्रस ऑपरेशन करता उसको हरट अटेक आया और जैसे मुझे ख़बर मिली कि उसको हरट अटेक आया तुरंत मैंने फोन लगाया मैंने का भाई तुमने अंजियो प्लास्की कराया कि नहीं अपना प्र क्या किया तुम नहीं जिंदा कैसे हो तो उसने का मैं सौमी रामदेव के आश्वरम में गया था हरिद्वा और दूदी भोपले का रस पीके आया अ मैंने पूछा कि अभी चेक कर लिया उसने का सब ठीक है यह तो सच्छी है मैं और कोई वो डॉक्टर चोटा मोटा डॉक्तर नहीं है उसका नाम है डॉक्टर नरेश्ट्रेहान जो खुद दस ऑपरेशन प्रोच करता है वो कहता है मैं दूदी भोपला पीके स्वामी रामदेव के आश्रम में प्राणायाम करके ठीक हो गया मैं कहना चाहता हूँ वो ये कि हर व्यक्ति ठीक हो सकता है रामदेव जी ने आज तक तीन लाख से ज़्यादा पेशन ठीक कि और उनमें maximum cases डॉक्टरों के है जो उनके सामने बैठकर प्राणायाम सीखकर दूदी भोपले का रस्पी तरखीक हो है इसका माने कि आर्ट्री में ब्लॉकेज को रिवर्स किया जा सकता है और इसका माने दूदी भोपला इसकी सबसे अच्छी ओप है तो आप भी क्यों और गायमाता जिन्दावाद है उसका मोत्र है बस माहिती ले लो कि स्वैंपागर में क्या है जिससे क्या होता है और गोमुत्र के साथ उसका कॉम्बिनेशन क्या है भारत में कई सुंदर पुस्तकें लिखी गई है इस विश्में पर सबसे अच्छी पुस्तक चरक यह चार पुस्तकें हैं आयुरुवेद में जिनमें गोमुत्र और स्वैंपागर की आउशदियों से सभी बीमारियों का इलाज आप कर सकते हैं वो बताया है अब इन पुस्तकों को पढ़ने की एक ही तकलीफ है कि संस्कृत आनी चाहिए क्योंकि यह संस्कृत में अभी त अब दुनिया की सबसे रद्दी भाशा है जो बोलते हैं वो लिखते नहीं जो लिखते हैं वो बोलते हैं अंगरेजीन एक शब्द है सुनामी कैसे लिखते हैं टी सुनामी टी सुनामी टी सुनामी टी सुनामी कहते हैं जी टी साइलेंट है तो लगाया क्यों अटा दोस्त एक शब्द है, KiT Channel, KIT, CHE, L, करते हैं हैं किचिन, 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 पिर KIT क्यों लेगर हो, T साइलेंट हैं क्यों लगा है, हटा दद द आ, ऐसी मुर्खता की भाषा है,beauty put, तो beauty, put, और beauty but, तो beauty but, कुछ लाजिक है इस विचत्र भाशा है और लोग लगे हैं इसको बोलने कभी-कभी तो बिना सोजे समझे बोलते हैं कुछ पढ़े लेके लोगों के घर में जाता हूं कि तो ओ राजीव दिक्षे, she is my missus मैं पूछता हूं, really? तब वो थोड़े बाखला थे मैं उनको कहता हूं कि दो यू नो दा मीनिंग ऑफ मिसस? English dictionary अगर खोल कर उठाओ तो सबसे पहले dictionary बनी इंग्लेंडना, Babster अगर आप Babster dictionary उठाओ और उसका first edition देखो तो मिसस का रत है धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी मढ़ला वो मिसस होती और यूरोप में बताए ने धरम पत्नी नहीं होती क्योंकि सब्तर प्रतिशत यूरोपियन तो शादी ही नहीं करते बिना शादी के रहते वो एक शब दुनों ने बनाया लिव इन रिलेशनिशिप जिसमें शादी नहीं होती तो दरम पत्नी नहीं होती तो वो सम मिस्स होती मिस्स का ये बताए और मिस्टर उसका वाई सी वरसा पती को छोड़कर कोई भी पुरुष वो मिस्टर होता और हम लगे है अपनी श्री मखी को मिस्स बनाने मिस्स अब मैं भूचता हूँ रियली, शीजी वर मिस्स तो वो बॉख लाते हैं बिना जाने अंग्रे जी का इस्तेमान बत करें अच्छी भाशा नहीं हो कुछ तो इतनी समस्याएं हैं अंग्रे जी में जैसे संबंद, रिलेशन्शिप फादर इल्लो, मदर इल्लो, ब्रदर इल्लो, माने समद भी बाई लॉ कानून से सब समद है क्या चक्कर क्या है फादर इल्लो, मदर इल्लो मैंने इसकी हिस्ट्री पढ़ी तो बहुत इंट्रेस्टिंग है हिस्ट्री ये है कि इंग्लेंड में उरोप में पंदरिसो, सोलेसो साल एक परंपरा रही है जिसमें कोई साधारन व्यक्ति शादी नहीं कर सकता था बिना राजा की अनुमती के राजा की अनुमती मिले तो शादी होती थी बिना अनुमती आप शादी नहीं कर सकते तो जानते ही क्या हुआ इसमें कि राजा की अनुमती के बिना शादी करवाने का काम ने कंद न कि उसका नाम था वेलेंटाइन में एक क्वेलेंटाइंट नाम का पाद्री ठाज़िन का पुठीघ crypto चलtar कि मैं शादी करॉनगा बिना राजा की अधुएंट तो जिसदिन राज को पता चला राजा था इससमय पिलाडेक्ल रोम का तो उसने क्या च crisis को फासी दे दिया नत्यु दंड और 14 फर्वरी सन 498 को उसको फासी दे तो उस वेलेंटाइन की याद में उन लोगों ने वेलेंटाइन डे मनाना शुरू किया जिनकी शादियां उसने कराई थी वेलेंटाइन अब हम पागलों की तरह से वेलेंटाइन डे मनाना शुरू कियोंकि हमारे यहां कोई राजा ऐसा नहीं हुआ जिसने शादी करने पर पावंदी लगाई हूँ यहां तो उल्टा है एक मैं दो दो करो तीन तीन करो चार चार करो तो हमें वेलेंटाइन डे मनानी की जुरूबत नहीं और उनके हैं क्या होता था कि राजा की अनुमती से शादी होती थी इसलिए सारे रिष्टे बाई लौ फादर इन लौ मदर इन लौ ब्रदर इन लौ ऐसा है चक्कर अब हम उसकी नकल करें तो कितनी मुर्ख ता बड़ मुद्र है यह अलग्री जी का साम रहा है मैं किसी के घर में जाता हूं पता चला पढ़ी दबली ट्विंकल विंकल था इन क्या क्या बिचित्र नार्थ अपने नाम बहुत अच्छे है मराठी में, हिंदी में, संस्कृत में, क्यों आप ये टिंकु पिंकु में पस रहे? अटिंकु का आर्थ चांद लो पहले, फिर करो, वेबसर रेक्ष्णरी में टिंकु का मतलब है आवारा लड़का, जो बाप की भी ना सुने, मा की ना सुने टिंकु होता है, तो बनाने का है, तो बोलो टिंकु टिंकु थोड़े दिन में हो जाएगा, तो ये अग्रेजी में हम फस गए बेकार, कुछ पालतूप में, कुछ काम भी नहीं है उसमें, कहते हैं दुनिया का ग्यान है, कुछ ग्यान ग्यान नहीं है अग्रेजी, अग्र उन्होंने जर्मन से लिया, फ्रेंच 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 सेट राश्षा संग को जोड़कर कोई अंग्रेजी में काम नहीं करती सब फ्रेंच में करती कि हम नही। एक phobia बना रखा है कि अंगिरillä जी रिदित वेन दुनिया नहीं चलती दुनिया में 200 देश हैं जिन में से साथ में सिर्फ अग्रेज़ण चलती है बाकी कनि चलती है और वो भी साथ देश इसलिए कि अंग्रिजों के गुलाम थे अभी तब छोड़ने ही पाई उस अंग्रिजों उन साथ देशों में तीन तो अपने ही है भारत, पाकिस्तान, बंग्डादेश और बाकी है अमेरिका, कनाड़ा और ब्रिटेश बाकी किसी देश में हैं सबी दे अपने देश की बाष्भाशा में सबस्क्राप्राइब करते हैं, अपने देश की बाष्भाशा में तो असे बाष्भा रचा संभान करता हूं इसलिए मैं मातर भाषा में बात हुए हमको मातर भाषा बोलने में क्या तakलीट है बोलो मराती, बुजराती, तमिन, तैलगु, कन्रॉर, मलीयाला और यह सब भाषा हैं अंग्रेजी से अच्छी है क्योंकि भाषा अच्छी हो माने जाती है जिसमें शब्दों की संश्या बह सवाति का, उदारन के लिए सूर्य क्या शब्द है सन, एक ही है न, S-U-N, दूसरा कोई है, दूसरा है कोई एक्वेलेंट सन का, नहीं, मराधी में, सूर्य के बारा शब्द है, दिंकर, दिवाकर, रवी, भासकर, मार्तंड, क्या क्या सब्द, संस्क्रुट में भी वह है पानी वाटर एकी और यहां सलिल नीर जल पानी के 14-15 तो शब्दों की संख्या मराठी में हिंदी में गुजराती में अंग्रेजी से ज्यादा इसलिए यह भाशाएं उंची और अपने बच्चों को भगवान कर लिए कभी भी ऐसा मत सिखाना में कभी-कभी अंग्रेजी दा लोहों के घर में जाता हूं तो तुरंत उनके घर में छोटे बच्चे होते हैं तो देखो अंकल आए है अभी पोईं सुनाओ तो उनकिया चालू हो जाते है टेप रिकॉर्डर की तरह से रें रें गो अगें कम अगें अने दर डें लिट्टिल में भी बॉन्स प्लें मैं क्या बोल रहे हूं सत्याना श्कराना है देश का ब्रें गो अगें अगर सुन लिया बन्वान में तो क्या होगा बारिश तुम चली जाओ कभी भी मत आओ क्योंकि मुझको खेलने का है अगर बारिश नहीं हुई तो सूखा पड़ेगा शेदकरी मरेगा तुम भी मरोगे बिना अक्कल के रें रें को अवे सिखाता है तो फिर पूछते क्या सिखाए तो सिखाओ ये रे ये रे पाउसा तुला देतो पाई साव पाई साव पाई साव पाई साव भाशा का संसकार होता है तो मराठी में संसकार है ये रे ये पाउसा अंग्रेजी में है रें रें ग इसलिए भाशा अपनी सीखो और समय बचे तो संस्कृत जरूर सीखो जिसमें ये सारा ग्यान है वेद, उपनिशक, आयुर वेद, सब संस्कृत में हैं थोड़ा सीख लो बहुत ग्यान है और वो ग्यान आपके भी काम आएगा देश के भी काम है उसी संस्कृत की मदद से मैं मैं थोड़ा ग्यान लिया है भाव प्रकाश पढ़ा निभेंटों पढ़ा फिर ये पढ़ा अश्टां गहते और इसकी आधार पर पांच-शे कितावें बना दिया वो बाहर हैं हिंदी में हैं मराठी में हैं आप ले जाओ पढ़ो पढ़ाओ मैंने आप से का मेरा कोई कॉ चार होगा गाय मुथर से ये बिमारी ठीक होती है ये बिमारी ठीक होती है गाय के शेयं से ऐसा होता है फिर कोई शूतकरी गाय नहीं बेचेगा बहले दूदிंस तो भी गाय को पालर के रखेगा और जिस दिन कि ये हो गया उसकी सब कसाईượng को धंदा बदलना पड़ से इंग तो Hang am सरकार की मदद से कर Soup पर यक काम स्वयम करें जो स्वयम करेंगे वह सुन्य लार और कि सरकार कारा पताIFA नहीं कब बदल जाए अगली कोई सरकार है उसका काूष बना दे सरकारों का तो कोई भरोसा नहीं लेकिन जो समाज करेगा वो टिक जाए तो हमको यह अभ्यान चलाना है और इसी अभ्यान के लिए थोड़ा-थोड़ा सा अपने जीवन का समयदान करना है और वो समयदान करके आप मैं सब मिलके लगें तो जरूर अगे चार-पांस स साली में ये देश की तासीर बदल जाए और एक भी गाय कतल होने नहीं जाए फिर मैं कलपना करता हूं कि अगर गायती संख्या बढ़े तो क्या होगा मैंने एक दिन हिसाब लगाया अभी सब्तरे करोण गाये है इस समय 34 कोटी हो जाए जब भारत आजाद हुआ था तो साम साल में सब्तरे कोटी गाये कम हो गई अब सिर्फ सब्तरे कोटी दुनिया में हमसे अच्छे कई देश में यहां गायों की संख्या मनुष्यों से जादा है न्यूजिलेंड डेन्मार्क सुईडन ये तीनों देश में गाय की संख्या मनुष्यों से जादा है औस्प्रेलिय कैसे जिन्दा है, न्यूजिलेंड कैसे जिन्दा है, डेन्मार्क कैसे जिन्दा है, नौर्वे कैसे जिन्दा है, अगर ये देश जिन्दा है, तो हम भी रहने वादे हैं, चिंता की क्या बात है, तो गाय की संग्या बड़े तो चिंता मत करो, परिशानी उसमें नहीं आने व एक राजा दिलीप की कहानी मैंने बच्पन में सुनी थी, राम चंडर जी के वंचच थे, गाई के पीछे पीछे भूंगते थे, उनकी एक गाई थी कपिलप, वो जहां जाती थी दिलीप उसके पीछे जाते थे, राज जोनोंने मंत्रियों को सौंपर खा था, वो गाई की सि राजया, और श्वेर ने तई किया कि इसको खाएंगे गाई, तो राजा दिलीप ने कहा कि गाई को छोड़ दो, मुझे खा लो, इतनी उंची माननेता गाई के लिए है, मैंने हिंदुस्तान में अभी एक गाउं देखा, दो गाउं देखे, लगबग आट दिन पहले नही कि मुक्च मठादीपति गाई है, और चाar سو साल से ये चल रहा है, मैंने उस गाउं के नाखरिकों को पूछा कि आपने मठादीपति गाई को क्यूं बनाया, तो इसमें का मनुश्रमा को गोण नहीं है, गाई में है, इसलिए हमने मठादीपति गाई है, मैंने पूछा, इ अगे आगे वो गाय जाती हैं और जब उसका अंतिम संसकार होता है गत्ती का तब तक वहीं पर बैठती है मनुषु तो भाग आती है आगा यह और भागे वही बेठती है तीन साड़े तीन गंटे जब तक 3im7 नहीं व chopped बैठती फिर चिता देहन होने के बाद वो नदी में जाके इसनान करती है उसके बाद भोजन ग्रहा करती है वो गाए ऐसी तो गाउवाले कहते हैं कि इसमें जो गुण है वो किसी मनुश्व में नहीं है ऐसी गाए इस देश में पता नहीं कितनी मुझे तो एक पता चलै, पता नहीं कितनी हो रही, तो गाय की जो माननिता है वो बहुत उंची है इस तेश में, और उस माननिता को अगर बचा कर रखना है तो गाय की रख्षा करने ही, रख्षा करने के लिए हमें थोड़ा प्रयास करना है अपने जीवन में, और एक प्रयासरकार के पर दूसरा व्यक्ति के पर व्यक्ति के पर चोटे छोटे दो काम किश्वेद रीप अंदवों को ये बताएं कि शेम कपसे और प्रार की के बाता की ये। से शेविन करोब हैं करूब शेगंटे के वीडियो से जोबी है, वो भी आप सुन सकते, सुनके दूसरों को सुना सकते हो, पॉपी करके दूसरों को दे सकते हो, करना है ये काम, और एगले 4-5 साल में इस देश को ये कलंक से मुक्त कराना है कि यहां गाय कटती है, भारत में ये कलंक मिट जाना चाहिए कि शर्दानजली देंगे जिनोंने गाए के लिए अपना जीवन होंग किया है और मैं आपको विनम्रता पूर्वक कहता हूं कि इस कार्य में आपको सभी साधू संतों का आश्वीरवाद मिलेगा सही हो कि कोई विरोध नहीं करेगा विरोध कुछ होगा तो राजनेता करेंगे और उनकी कोई दम नहीं है ताकत नहीं है आप उनसे डरो मत वो तो पानी के बुलबुले आज है कल नहीं है संतों का आश्वीरवाद मिलेगा समाज का सहीयोग मिलेगा संस्थाओं का सहीयोग मिलेगा इसलिए डरने की कोई बात नहीं पीछे हटने की बात नहीं बस एक संक को भी मिलकर यही सब बातों से कंविंस करा कि उसको इसमें जोड़ लेना तो इस तरह का आप अभियान चलाएं ऐसी अप्रिप्षा लेकर मैं आया अगर यह पूरी होगी तो मुझे बहुत खुश्वी होगी और दूसरों को आप प्रेलित करें इसको पूरा करने में तो और जाता खुश्वी होगी आभार बहुत पहले बाद कर दन्यवाद रजीफ है एक छोटी सी जानकारी देना भूल गया था यह गोरक्षा का जो संपूर्ण देश में अभियान चलता है इसके लिए हम लोगों ने एक व्यवस्था की है इस अभियान में बहुत खर्चा आता ह तो हमने क्या किया है कि कुछ खादी बनाना शुरू किया है खादी बेच कर हमें जो बुनाफ़ा मिलता है उससे यह अभियान हम चलते हैं तो हमारे लंबग 12-14,000 कारिकरता इस कामना पूरे देश में लगे है तो उनकी बनाई हुई कुछ खादी बाहर आई है आप अगर खरी देंगे तो इस अभियान के लिए हमें आर्थित मदद मिलेगी तो जरूर इसके लिए कुछ खर करें